और ये लाइट नहीं है सामने वाली रखने वाली?
लाइट
दे दीजिए हमारी मोबाइल। कोई लाइट नहीं रखने वाली सामने वाली?
नहीं। उजाला दिख रहा होगा, ब्राइटनेस बढ़ा लीजिए।
वो दिख रहा है लेकिन थोड़ा और ज़्यादा दिख रहा। Good morning, good morning. ये नेटवर्क ही नहीं चल रहा है ये आइडिया वाले में। मेरा भेजिए लिंक, तो लिंक भेजिए थोड़ा सा, मेरे स्टेटस पे लगा होगा नहीं मोबाइल पे। Good morning, good morning, good morning, good morning. भेज दिए आप मेरा लिंक, स्टेटस कॉपी करिए, भेजिए। तो कोई लिंक भेज दे बच्चा मेरे यहाँ, लेकिन तो आएगा कि नहीं आएगा पता नहीं, नेटवर्क ही नहीं है। गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग। आवाज़ सुनाई दे रही मेरी कि नहीं आप लोग बताइए, आवाज़ सुनाई दे रही है?
इमोशन हो से ही हमारी सोच निर्माण होती है और वैसे ही हम एक दूसरे के बारे में सोचते हैं। यदि हमारे लगाव किसी से रहेंगे तो प्रगाढ़ता से शब्दों में दिखते भी हैं। समझ गए कि नहीं? इमोशनल क्यों? इमोशन क्या है? हमारे लगाव का प्रतीक है। हम कैसे किसी से करते हैं वो ऐसे गीत आते हैं, वैसे संगीत आते हैं, एक दूसरे से जुड़ते चले जाते हैं। तो ये मेन चीज होती है किसी वीडियो की क्वालिटी को मैनेज करने में। अब कोई भी कहे तो समझ जाइए कि कहीं ना कहीं एक दूसरे से जो फीलिंग्स होती हैं वो उभर के आती हैं। हम्म, देखिए हमारी फीलिंग्स और फीलिंग्स में हमेशा तब्दीली होती रहती है। चलिए अच्छा हम देखते हैं। चलिए आप लोग कल तो पढ़ ही लिए होंगे syntax. Syntax मीन्स क्या होता है सभी लोग बताओ, कल बताए थे जो शुरू से जुड़े होंगे। Syntax मीन्स क्या होता है? बहुत सारे लोग तो पढ़ते हैं केवल रटते रटते हैं, तो syntax मीन्स क्या होता है बताओ सभी लोग। चलिए 36 लोगों में 4 लोगों ने लाइक कर दिया, thank you, शुक्रिया उनको। लिखिए, हाँ हाँ, मैंने क्या बोला आपसे? मैंने आपसे कहा कि syntax मीन्स क्या होता है। Syntax मीन्स कल बताए थे ना, syntax मीन्स क्या होता है? हाँ बताइए, syntax मीन्स क्या होता है? What is the meaning of syntax? Syntax means क्या होता है? वाक्य सुधार, बहुत अच्छा वाक्य सुधार। और क्या बताए थे हम कल? आप करण प्रजापति शायद नहीं थे, है ना? वीडियो मत जाइएगा, वीडियो सही है कि नहीं, क्वालिटी सही आ रहा है कि नहीं, केवल शब्दों में जाइए। वाक्य सुधार और क्या बोले थे? और क्या? हाँ, वाक्य सुधार के अलावा क्या कहते थे हम? और क्या बताए थे आपने? दोबारा देखा, रिवीजन किया तो क्या बताए बताओ? वाक्य सुधार तो बताए ही थे, सिंपल सही, हमेशा बार बार बताते रहे हैं। अब बताओ और क्या बताए थे? और क्या बताए थे हम? और क्या बताए थे जल्दी बताइए आप लोग। हाँ, वाक्य सुधार और क्या बताए थे? और क्या बताए थे बताइए आप लोग। वाक्य सुधार तो बताए थे, और क्या बताए थे? हाँ, कल बताए थे ना, बताइए सभी लोग।
Correction of the sentences. चलिए अच्छा बताइए, करेक्शन ऑफ द सेंटेंसेस और बताए थे, करेक्शन ऑफ द सेंटेंसेस बताए थे, और क्या बताए थे बताइए। यहाँ शायद चले, कल चल रहा था।
हॉटस्पॉट ले लें।
कौन से है कंपनी का,
अरे चलेगा।
कौन सी कंपनी का है आपका हॉटस्पॉट?
जियो है।
हमारा तो नहीं वहाँ चल रहा था।
हमारे चलेगा ना आप
हम्म, तो वहीं बैठूं क्या?
देख लीजिए चलेगा।
हम्म, चलिए
हम्म हम्म देखिए उसमें वो पासवर्ड नहीं है।
चलिए जुड़ गया।
चल रहा है ना?
आवाज जा रही है मेरी बच्चों? फिर से बताओ, आवाज सुनाई दे रही है? एक बार मैं अपने रूम में जाता हूँ ना, फिर से देखता हूँ आपके यहाँ आवाज आ रही है कि नहीं। आवाज जा रही है कि नहीं? मैं अपने रूम में जाता हूँ सुनील, तो फिर चेक करता हूँ आपका, है ना?
पढ़ाई कोई दिक्कत नहीं।
नहीं नहीं, यहाँ से थोड़ा सा हमको वहाँ से कंफर्टेबल महसूस होता है। अगर कोई दिक्कत होती फिर आते हैं, आपसे कनेक्टेड है ही। आवाज़ सुनाई पड़ रही है आप लोग को? आवाज़ सुनाई दे रही है आप लोगों को बच्चों? ये संदीप, वही उनका लाइट लेते आइए तो, वो लाइट जो टेबल लाइट है। आवाज़ सुनाई दे रही मेरी आप लोगों को? उनका फाइव जी एक फोर जी है। थोड़ा दो मिनट कुछ देर तक आप इंतजार करते रहिए, सही हो जाएगा, है ना? सुनील आपका फोर जी एक फाइव जी?
भैया
अच्छा हाँ चलिए, अच्छा कम हो जाएगा, रिचार्ज कर लीजिएगा आप तुरंत एक दिन का।
अरे कोई दिक्कत नहीं, आप चलाइए।
हाँ अच्छा चलिए इधर कर कनेक्ट कर दीजिए।
कम नहीं होगा।
चलिए अच्छा आप लोग, हाँ, correction in sentences, correction in parts of speech लिखो, correction in part of speech.
इसको थोड़ा चार्ज में लगाइए, फिर दीजिए थोड़ा सा चार्ज में लगाइए। Correction in part of speech, parts of speech लिखेंगे। पार्ट ऑफ स्पीच का मतलब क्या होता है? Correction in part of speech का मतलब हो गया कि जो पार्ट ऑफ स्पीच होते हैं, नाउन, प्रोनाउन, एडजेक्टिव, इसी में कमियां होती हैं। तो आपको पार्ट ऑफ स्पीच मैं इसलिए बता रहा हूं कि आप एक एक पार्ट ऑफ स्पीच चेक करेंगे और उसको पढ़ेंगे कहाँ कहाँ पे दिक्कतें हैं, नाउन पे क्या हो सकता है, प्रोनाउन पे क्या हो सकता है, ऐसे करके, ठीक है। तो correction in part of speech जब आएगा तो आप समझ जाना। हम्म, अब लिखिए पहला। हाँ, तो अब क्या हो गया, कौन कौन से पार्ट होते हैं, एस वी ओ, उसको फिर पार्ट ऑफ स्पीच खोजोगे, फिर उसमें आप में आने लगेगी। अब लिखो Anita can read more better than Reena, लिखो सभी लोग, Anita can read more better than Reena बनाओ। Anita can read more better than Reena, Anita can read more better than Reena, लिखो सभी लोग। Anita can read more better than Reena, लिखो सभी लोग। Anita can read more better than Reena, ये सब चीजें बता रहा हूं, यहीं से आएगा syntax में, समझ रहे हो कि नहीं, इसी रूल्स पर आधारित। तो लिख लीजिए Anita can read more better than Reena. हाँ, ध्यान देना आप लोग, कैपिटल रहता है हमेशा प्रिंस, तो अनीता में ए कैपिटल होगा, कोई बात नहीं, आपने वैसे लिखा है। तो Anita can read more better than Reena, यहाँ कमी कहाँ है, कहाँ पे दिक्कत है, बता सकते हैं आप लोग? Anita can read more better than Reena में कमी कहाँ है, तो क्या हो जाएगा इसका? अच्छा बताओ, ये सही है तो ओके लिखो, कोई कमी है तो बताओ। आपने पढ़ा होगा रात भर और देखा भी होगा। Anita can read more better than Reena का क्या हो जाएगा? हाँ, मोर कमी है, वेरी गुड। तो करण क्या करेंगे, इसको सही बना दीजिए करण। यदि आपको लगता है कि Anita can read more better than Reena गलत है तो उसमें सही कर दीजिए, इसको सही वाक्य पर लिख दीजिए। यस, मोर तो है गलत, बताओ जल्दी से और बताओ, तो इसका सही बना दो, कैसे लगेगा? अगर हमको दोनों का सेंस लाना नहीं, Anita can read much better हो जाएगा, ठीक है। अगर कोई कहता है कि आप मोर को लाना है तो दो कंपैरेटिव एक साथ नहीं लगेगा, लिखो टू कंपैरेटिव्स, ठीक है, उसके बाद लिख दो don't use together, Two comparative don't use, do not use, ठीक है, क्या किए जाते हैं, इजंट यूज या इजंट यूज लिख दो। हाँ लिखो two comparative isn't use together. अब दो कंपैरेटिव रहेगा, दो सुपरलेटिव रहेगा, दोनों एक साथ नहीं किए जाएँगे। तो अनीता कैन रीड बेटर, ये मान लीजिए अगर आपको मच वाला मोर वाला नहीं लगाना है तो आप मच बेटर लगाओ, मोर बेटर नहीं, you are much better than me, आप मुझसे बढ़िया हो सकते तो मच वाला मोर वाला अगर सेंस लगाते हैं तो आप वहां मच बेटर लगाओ। अब मच के बाद आपसे कहेगा कोई ये सही है गलत, तो आप बता देना मच जो है पॉजिटिव डिग्री है और उसके बाद मोर है comparative degree, isn't use, two comparative yes जोड़ दो बेटा सिद्धि विनायक और लिख दो two comparative isn't use together, ऐसे बना दो। तो Anita can read much better than Reena, ठीक है, तो इजंट यूज्ड लगाओ ना करण, यहाँ पे यूज्ड हो जाएगा, पैसिव वॉइस में बना रहे हो ना। तो अनीता कम, क्या बनाए, Anita can read much better than Reena, तो यहाँ क्या हो जाएगा, हाँ लिखो टू कंपैरेटिव डू नॉट. अब देखो ध्यान से, मच मोर मोस्ट लिखो सभी लोग। आप कंपैरेटिव नहीं समझ पाते हो कि कौन कौन सी फॉर्म किसकी होती है, अभी आप रटे नहीं होंगे, का, क्या बताएं हम आपको, आपकी हम कथा ही क्या कहें। हाँ टू कंपैरेटिव्स यस जोड़ो, two comparatives isn't use together हो जाए ना एक साथ, टुगेदर में जी ई टी रहेगा सौम्या। चलो अच्छा, अब देखिए भैया अमित देखते रहिएगा। अब आप लिखो मच मोर मोस्ट, लिखो सभी लोग much more most, much more most, much more most. अब तीन डिग्री है, मच वाले को हम कहेंगे पॉजिटिव, मोर वाले को कहेंगे कंपैरेटिव और मोस्ट वाले को कहेंगे सुपरलेटिव। तो मच मोर मोस्ट हो गया। दूसरा लिखिए good better best, good better best लिखो, अभी थोड़ी बता रहे हैं, much good better best, good better best लिखो सभी लोग, good better best, good better best लिखो सभी लोग, बेस्ट। हाँ अब लिखो बैड वाले का बनाओ, तो बैड वाले का आप लोग बनाओ, बैड का क्या हो जाता है, बैड का क्या हो जाता है, हाँ लिखो बैड का क्या होता है, गुड। हाँ बैड का क्या हो जाएगा, बनाओ जल्दी से, बैड का क्या हो जाएगा, वेरी गुड। आगे बैड का बनाइए आप लोग, हाँ क्या हो जाएगा बनाइए, बैड का बनाइए, बैड का, बैड का। हाँ ये देखिए इंटरफेरेंस ने बना दिया। ये चीजें कुछ डिग्री आपको रटनी होगी तभी ना आप जान पाओगे दो कंपैरेटिव है या नहीं। तो कभी कभी ई आर ना रह के दूसरे तरीके से बनता है। देखो बैड में बैड है, फिर वर्स है, फिर वर्स्ट है। तो कभी कभी आप जो है ई आर ही नहीं होता, कई तरह के कंपैरेटिव डिग्री बनती है, ठीक है। हाँ तो याद रखना होगा, ठीक है। ये आपको लिटिल का बनाओ, लिटिल का क्या हो जाएगा, लिटिल का, लिटिल का बनाओ तो बेटा सभी लोग लिटिल का बनाओ, कन्वर्ट करो लिटिल का तो बेटा गुड वर्स वर्स याद रख, बैड वर्स वर्स याद रखना। लिटिल का बना दो बेटा, लिटिल का बनाओ, हाँ मच मोर मोस्ट, लिटिल का बनाओ, हाँ लिटिल का बना दो बेटा, लिटिल का, लिटिल का, लिटिल का बनाओ बेटा, लिटिल का, लिटिल का, L I double T L E, little का। टाल टालर टालेस्ट नहीं, हम लिटिल का बना रहे हैं, हम जान रहे हैं टालर वाला तो इजी है, सब लोग बना लेंगे। जो हम बता रहे हैं थोड़ा सा स्पेशल है, लिख लो ताकि आपको पहचानने में कहीं दिक्कत ना हो। डबल कंपैरेटिव नहीं लगते हैं, इसको याद रखना। लिटिल का क्या हो जाएगा, बनाइए लिटिल का, लिटिल का बनाइए सभी लोग, लिटिल का बनाइए आप सभी लोग। नहीं बना पा रहे हो आप लोग। लिटिल का हो जाएगा लिटिल लेस लिस्ट, लिखो सभी लोग लिटिल लेस लिस्ट, सभी लोग लिटिल लेस लिस्ट सब बनाओ सभी लोग। पहला लिटिल हो जाएगा, दूसरा लेस देन लगाते हो लेस हो जाएगा, तीसरा हो जाएगा द लिस्ट, लिखो लिटिल लेस लिस्ट। हम्म, लिटिल का क्या हो जाएगा, मोर लिटिल नहीं होगा, लिटिल लेस रहेगा, L E S S. Spelling गलत लिख रहे हो प्रिंस भाई बेटा, लिटिल लेस लिस्ट गलत कर दिए ना तो किशन कुमार, कौन सही लिख रहा है देखता हूँ। लिटिल लेस लिस्ट बैक, अरे सही तो लिखो तुम लोग, क्या मैं बताऊं तुम लोगों को। जय श्री राम। चलिए आगे, लिटिल लेस लिस्ट, हाँ तो लिटिल होगा पहला, दूसरा लेस होगा, तीसरा लिस्ट होगा, याद रखना। ये लिटिल में पहला फॉर्म लिटिल है, दूसरा लेस्ट है, तो ठीक है लिस्ट माने हम्म। तो जब लेस के साथ क्या लगेगा, then list के पहले दा लगेगा, ठीक है। तो लिटिल लेस लिस्ट, ये सब याद करना पड़ेगा आप लोगों को खुद। हाँ, सिंपल का लिखो तो सभी लोग सिंपल का तीनों फॉर्म लिखो, सिंपल का सिंपल लिखो, सिंपल, सिंपल का तीनों फॉर्म क्या हो जाएगा, सिंपल का सिंपल, सिंपल, सिंपल लिखते हो, S I M P L E R लिखो सिंपल, हाँ सिंपल लिखो। एडजेक्टिव का बनता है, एडजेक्टिव तो सभी लोग एडजेक्टिव का बनता है। हाँ सिंपल का लिखिए, सिंपल। हाँ सिंपल का तीनों फॉर्म लिखो। ये सब एडजेक्टिव का ही बनता है। अब बताओ डिग्री क्या होगा? डिग्री हमेशा एडजेक्टिव की बनती है। एडजेक्टिव, एडजेक्टिव, एडजेक्टिव। तो सिंपल का क्या हो जाएगा दीपांजलि? सारे एडजेक्टिव थे जितने हमने बताया सब एडजेक्टिव ही थे। डिग्री अधिकतर एडजेक्टिव ही बनती है। तो सिंपल का क्या हो जाएगा? हाँ सिंपल से होगा, सिंपलर होगा, सिंपलेस्ट हो जाएगा सिंपल का। इनोसेंट का क्या हो जाएगा? इनोसेंट का क्या होगा? इनोसेंट माने सिंपल को इनोसेंट भी बोलते हैं ना। कल अभी हम लोग पढ़े थे चाइल्ड लाइक को मतलब होता है सिंपल या इनोसेंट। तो हमने बताया क्या, हाँ, क्या बताए थे हम? सिंपल का क्या हो जाता? Simpler, simplest. अगला हमने क्या बोला? हाँ इनोसेंट लिखो, इनोसेंट, इनोसेंट लिखो सभी लोग। इनोसेंट का क्या हो जाएगा? इनोसेंट का, हाँ यही ध्यान देना है। अब वो इनोसेंट का हो जाएगा इनोसेंट, दूसरा हो जाएगा मोर इनोसेंट, तीसरा है मोस्ट इनोसेंट। इस तरीके से इसकी वर्ब की फॉर्म चलेगी आप सभी को, और इसी हिसाब से ही पढ़ना है, ठीक है। हम्म, तो डिग्री का आज थोड़ा सा जाना अध्ययन कर लेना। इजी पूछेगा, कठिन नहीं पूछेगा, लेकिन आपको डिग्री ही नहीं समझ में आएगी। तो दो कंपैरेटिव कभी एक साथ नहीं लगते हैं, इसका याद रखना। दो कंपैरेटिव कभी एक साथ नहीं लगते हैं, दो, दो, हाँ, दो कंपैरेटिव एक साथ नहीं लगते हैं, दो सुपरलेटिव एक साथ नहीं लगते हैं, दो पॉजिटिव एक साथ नहीं लगते हैं। याद रखना सभी लोग, कान से अपने सुन लो, लिख लेना। फिर दो पॉजिटिव डिग्री एक साथ नहीं लगते हैं, दो कंपैरेटिव डिग्री एक साथ नहीं लगते हैं, दो सुपरलेटिव डिग्री एक साथ नहीं लगते हैं, इसलिए ध्यान देना। तो दो जहां पे आ जाए एक साथ तो कभी यूज नहीं करना, दो कंपैरेटिव कभी भी आए एक साथ नहीं यूज करना। इसके लिए जरूरी है आपको कि आपको सही से समझ होनी चाहिए कि दो कंपैरेटिव है तो कि नहीं है। जब आपको रहेगा तभी आप कर पाओगे। अब लिखो she is a I S officer, लिखो she is a I S officer, she is a I S officer, लिखो सभी लोग, she is a I S officer, she is a I S officer, बनाए she is a I S officer, लिखो सभी लोग I S officer, she is a I S officer लिखिए। हाँ इसमें कमी है कि सही है? अगर ओके है तो ओके करो, आगे बढ़ो, और कमी है तो उसको सुधार दो।
हाँ देखो इंटरफेरेंस ने सही बना दिया, I N N I S officer. अब इसी रहते हुए देखो आई लिखोगे तो साउंड कौन सी आएगी, आई आ आएगा, ठीक है। आई अगर कोई बोलेगा तो ए साउंड साउंड आ रही नहीं तो आयन आएगा हमेशा। लिखो, अब लिख दो N I P S, N I S, N I E S, लिख दो सभी लोग, N I P S, N I S लिख दो, एन आई पी एस लिख दो, एन आई ई एस लिख दो, तीनों लिख दो। जो आई एस जो निकालते एग्जाम, ठीक है, सिविल का यूपीएससी, उसमें किस कौन कौन सी रैंक होती है, पहले आई एस होती है, फिर आईपीएस होती है, फिर आई ई एस होती है, फिर आई आर एस होती है, तो लिख दो। और आप ध्यान ही दे रहे हो, ज्यादातर हम लोग जो शॉर्ट फॉर्म देखते हैं वो ज्यादातर उसके सामने एन ही आता है, तो याद रखना she is an I S officer, she is an IPS officer, she is an IES officer, तीनों सेंटेंस बना दो। She is an IAS officer लिख दिया, आप लिखो she is an IPS officer. दूसरा बनाइए she is an officer I IPS officer, she is an IAS officer हो गया। दूसरा बना दीजिए she is an IPS officer, फिर लिख दो she is an IAS officer, she is an IRS officer, ठीक है। तो ऐसे ही आप लोगों को ध्यान देना पड़ेगा कि इसका क्या होता है। इसमें गलती आप लोग नहीं करेंगे, किसी भी स्थिति में गलती नहीं करेंगे। और देखो syntax होता है इजी, इसलिए मैं इस पे फोकस कर रहा हूं। इस दो नंबर पे कहीं से दाग लग गई तो दिक्कत हो सकती है, इसलिए दाग नहीं लगनी चाहिए बेटों। अभी आपको कॉन्फिडेंस आ रहा है, परीक्षा के समय तक मेंटेन रखना है। जितनी तैयारी आपको लगे पक्की हो रही उतना समझो अधूरी है, और उसको अधिक से अधिक रिवीजन करो। यदि मेरे एक बार बताने से आपको लगा आ गया तो फिर वहीं भूल जाएगा। आपको एक बार लगाने के बाद बार बार उसको पक्का करने के लिए रिवीजन करना पड़ेगा। रिवीजन, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है। Revision, revision is very important. So keep everyone, ठीक है, प्रैक्टिसिंग। जितना अच्छा हो जाएगा प्रैक्टिसिंग उतना करो, ठीक है। You are to practice more and more, ठीक है। You are over here why, because you are studying now. After that you will go, ठीक है, you, when you will off, be offline, जब ऑफलाइन हो तो प्लीज रिवाइज, ठीक है, every sessions. Now we are taking daily, ठीक है। Nowadays what classes I am taking, what sentences I am giving, it is guess. आप, ठीक है, from my side of view, मेरे साइड से ये क्या है, ध्यान देना। अब इसी पर आधारित आएगा तो आप ध्यान देना, एम ए में भी होता है, एम ए होता है, एम पी होता है, ये सारी चीजों के साथ। चला दूसरा अच्छा देखते हैं। अब देखो दिस इज एन अम्ब्रेला, लिखो दिस इज एन अम्ब्रेला, लिखो सभी लोग this is an umbrella, this is an umbrella, बनाओ सभी लोग, दिस इज एन अम्ब्रेला, लिखो सभी लोग। दिस माने यह, इज माने है, एन माने एक, अम्ब्रेला माने अम्ब्रेला, यह एक अम्ब्रेला है, लिखो दिस इज एन अम्ब्रेला। हाँ, दिस इज एन अम्ब्रेला। हाँ, बयालीस लोग जुड़े हैं तो वो शेयर कर दें और दूसरे के कल्याण के लिए पहुंचा दें इस वीडियो को, ठीक है, कोई छूट ना पाए, है ना, याद रखना। तो अधिक से अधिक लोगों के पास शेयर कर दे ताकि लोगों के पास पहुंच जाए मैसेज। यदि आपको अपने हित में लगता है तो, मेरे हित में लगता है तो, यदि ईर्ष्या है तो मत शेयर करिए। This is an I S officer, तो क्या हो गया, दिस इज एन अम्ब्रेला। बताओ सही है गलत है, कोई दिक्कत है बताओ।
This is an umbrella अगर सही है तो ओके लिखो, अदरवाइज इसको सही कर दो। दिस इज एन अम्ब्रेला, बताओ। इसका कॉन्सेप्ट मैं एक दिन बताया भी था। ओके सही है, वेरी गुड। अम्ब्रेला में देखो हम अपने आप से नियम नहीं लगाएंगे, नियम पर ही नियम बनाएंगे। उनचास लोग हैं, चार सौ नब्बे के पास पहुंचा दो सभी लोग, सभी ग्रुप में भेज दो, बता दो कि जो चीज चल रही है इस समय ये परीक्षा में आने वाली चीजें ही चल रही हैं, फर्जी नियम नहीं चल रहे हैं ना तो हम बेसिक बता रहे हैं, हम केवल वो बता रहे हैं जो रिजल्ट में आने वाले हैं। ठीक है, हमारी आवाज कट रही है क्या? मेरी आवाज कट रही है क्या सभी को? क्या कि मुस्कान को लग रहा है कट रही है? हम्म। आवाज मेरी कैसी जा रही है? ए ई आई ओ यू, ये साउंड होती है, अगर ये साउंड आती है तो आप एन लगाओगे, अगर ये साउंड नहीं आती है पढ़ने में तो आप ए लगाओगे। साउंड पर जाओगे, लिखो सभी लोग साउंड, हाँ साउंड। कट रही क्या महिमा मेरी? हाँ अगला लिख लो, हाँ ध्यान देना, कट रही है मेरी आवाज, क्रैक कर रही है? हाँ ए ई आई ओ। चलो अच्छा आगे देखो, थोड़ी मोड़ी आवाज से, हाँ उनसे बोल दीजिए नेटवर्क सही करें फिर से।
सुनील सर।
हाँ चलिए आगे देखिएगा, ना हो तो पना ले जाके रख दें। अब एक जीबी डी दो जीबी होगा कितना चलेगा, ये तो बात, अनलिमिटेड चाहिए इसके लिए।
हाँ।
चलिए अच्छा आगे देखना, हाँ साउंड की देखना, साउंड पे ध्यान देना आपको, साउंड पे ही मान के चलना है आप लोगों को। चलिए आगे देखना, दूसरा देखना आप लोग, अब लिखो सभी लोग I will go on Monday, on Tuesday लिखो, ऑन वेडनेसडे ऐसे लिखो। ऑन मंडे जो डे रहेंगे उनके सामने ऑन लगेगा, तो लिखो on Monday, on Tuesday, on Wednesday लिखो, on Monday, on Tuesday, on Wednesday. ठीक है, तो लिखो सभी लोग ऑन टू अक्टूबर। अब देखो डे और डेट लिखो, डे और डेट लिखो, डे और डेट, डे और डेट, डे और date. Thank you very much, तेरह लोगों ने लाइक किया, उनको बहुत बहुत शुक्रिया। ठीक है, इस क्रैकिंग और इस संघर्ष में उन्होंने लाइक किया, बहुत बहुत शुक्रिया। इन्हें ईश्वर खुशियां दें, आनंदित रखें। आगे चलो, on Monday, on Tuesday, on Wednesday लगाओ सभी लोग, on Wednesday, on Thursday, on Friday ऐसे लिखो।
अब लिखो डे और डेट के साथ लिखो, डे और डेट जहां रहेगा वहां ऑन लगेगा। डे और डेट प्लस ऑन लिख दो, डे एंड डेट, हाँ on plus day and date लिखो, on plus day and date. मैं कोई चीज बड़ी नहीं बता रहा हूं, on plus day and date लिखो। ऑन प्लस, अगर कोई दिन आता है, दिनांक आता है, तो हमेशा आप ऑन लगाओगे। On plus day and date लिखो सभी लोग। अब देखो ये डे था ना, ये मंडे था ना, है ना, हाँ, ऑन प्लस डे और डेट। अगर डे और डेट आता है, इसको नोटिस कर लेना सभी लोग, कहीं भी डे और डेट आता है तो आप क्या लगाओगे, ऑन लगाओगे। अब लिखो on two October, on three October लिखो सभी लोग। On two October, on three October लिखो सभी लोग। On two October, on three October लिखो सभी लोग। Second of October, on two October, on three October लिखो सभी लोग। On two October, on three October, on two October, on three October लिखो। हाँ, तो ऐसे में ध्यान देना है। अब बताओ ये डेट हो गई कि नहीं, दो अक्टूबर डेट है कि नहीं? और पहले डे पे ध्यान देंगे, है ना। हाँ, टू पे है थ्री अक्टूबर। अब लिखो सभी लोग, हाँ, month season year century, month season year century लिखो। मंथ माने महीना होता है, ईयर माने वर्ष होता है। मंथ लिखो, ईयर लिखो, सीजन लिखो, सेंचुरी लिखो। मंथ माने महीना लिखो, सीजन माने होता है, सीजन कौन सा चल रहा है, ऋतु। तो मंथ माने लिखो month, season, year, century. Month लिखो, ठीक हो, मंथ लिखो, मंथ, हाँ हाँ, on the date of twenty twelfth December, very good. चलिए आपने जन्मदिन बता दिया अपना। हाँ, अब मैंने क्या बता दिया, अच्छा लिखो, मंथ लिख दो, सीजन लिख दो, ईयर लिख दो, सेंचुरी लिख दो। Month M O N T H month लिखिए, फिर सीजन लिख दो, फिर ईयर लिख दो, फिर सेंचुरी लिख दो। हम्म, हाँ हो गया। अब बेटा अगला लिखो, मंथ लिखो पहले, फिर सीजन लिखो, फिर ईयर लिखो, फिर सेंचुरी लिखो। हाँ, जो क्लास भी चल रही छोटी मोटी उसको अच्छे से पढ़ लो, क्योंकि नेटवर्क इश्यू तो रहता ही यहाँ। मंथ है, सीजन हो गया, ईयर हो गया, सेंचुरी। सेंचुरी की स्पेलिंग क्या लिखी थी दीपांजलि? ऐसे ही सेंचुरी लिखा जाएगा। आयुष साहू से सीखो। मंथ, ईयर, सीजन, सेंचुरी याद रखना। तो जब महीना आ जाए, वर्ष आ जाए, तो सीजन आ जाए, सेंचुरी आ जाए, तो इन लगेगा। लिखो इन, रॉकी रॉक्स इसके साथ इन लगता है। लिखो सभी लोग इन, इन लिखो, इन, इन, इन लिखो, I N, इन लिखो। इनके साथ हमेशा इन लगता है, I N, इन। ठीक है, समझ गए कि नहीं सभी लोग? अब लिखो in plus month season century year, ऐसे लिखो, इन लिखो, उसके बाद प्लस लिख दो सब। अभी मैं प्रैक्टिस कराऊंगा, पहले आप थोड़ी सी कंसेप्ट जान लो, ठीक है।
हाँ, मंथ हो गया, दूसरा सीजन हो गया, तीसरा नहीं पहले लगाओ, इन प्लस लिखेंगे, पहले पहले इन आएगा तब मंथ सीजन या ईयर सेंचुरी आएगा, इसलिए पहले इन लगाओ बेटा, आप बाद में ना बदलने लगता। इन प्लस ऑन प्लस हमने डे और डेट बताया था ना, वैसे in plus month year season और सेंचुरी, ऐसे in plus month year season और century, in month in season in year in century, very good. ठीक है, एक एग्जांपल आप सभी लोग लिखो, in the month of July, in the month of July, हाँ लिखो सभी लोग, in the month of July, in the month of July सभी लोग लिखिए, in the month of July. तो इसका मतलब January, in the month of January हो गया, in the month of February हो गया, in the month of March हो गया, ऐसे करके। इन समर सीजन लिखो, in summer season, in winter season लिखो सभी लोग, इन समर सीजन लिखो, in summer season, in winter season, cut जाते हैं बच्चे ना। In summer season, in winter season लिखो सभी लोग, हाँ in summer season, in winter season लिखो सभी लोग, हाँ in summer season, in winter season, in autumn season लिखो, इन समर सीजन हो गया, इन विंटर सीजन लगाओ, in winter season, in autumn season लिखो, आटम माने होता पतझड़, हाँ हाँ हाँ, तो क्या हो गया, इन समर सीजन हो गया, इन विंटर सीजन हो गया, इन आटम सीजन हो गया, आटम लिखो, आटम सीजन। हाँ तो सीजन माने होता है ऋतु, लिख लो सभी लोग, ऋतु माने ऋतु। हाँ समझ में आ गया कि नहीं? हमारे ख्याल से सीजन माने ऋतु आपको आता होगा। हाँ अब अगला लिखो सभी लोग। हाँ अब याद रखना पहले ही आता है, दूसरा का बना दो, ईयर का बताओ। हाँ, लिखो in the year of 2005, in the year of 2006, in the year of 2017 लिखो, ऐसे लिख दो, या इन लिखो, इन इन 2007, इन 2008, इन 2009, इन 2010, ऐसे बनाओ सभी लोग। तो ऐसे करके आप लोग सेंचुरी वेंचुरी के लिए सारी चीजों का बता बनाओगे, ठीक है। In the year of 2023, in the year of 2006, ऐसे करके बना लो। मैं पूरा वाक्य में नहीं बना रहा हूँ, वाक्य टाइम लेगा। अब आपको रिवीजन करना है, इसलिए मैं इसको बहुत बड़ा नहीं बता रहा हूँ। मेरी बात समझो, जाके प्रैक्टिस करना, नहीं तो ये मत सोच लेना सर शॉर्ट में बता दिए हो गया। वाक्य में आता है तो कंफ्यूज होते हैं, शॉर्ट में बता रहा हूँ ताकि आपको समझ जाओगे। सीजन की स्पेलिंग गलत कर लिख दिया हो आप विनोद, यहाँ पे सीजन की स्पेलिंग करो S E S O N, season. सभी लोग सीजन की स्पेलिंग सीजन।
समझ गए कि नहीं? अगला लिखो आप लोग। हम्म, सेंचुरी के लिए लिख दो, इन नाइनटीन, नाइनटीन हंड्रेड लिखो, इन टू थाउजेंड ऐसे करके लिख दो। सेंचुरी बनाओ सभी लोग, सेंचुरी जानते हो कि नहीं? हाँ, in, in eight hundred, in nineteen hundred, in two thousand ऐसे बना दो, सेंचुरी वाला भी लिख दो। हाँ, अब कौन सा चल रहा है? इन, हाँ लिख दो in fifteen hundred, in sixteen hundred, in seventeen, ये सेंचुरी है। समझ में आ गया ना? हाँ, तो इस सेंचुरी, अब इन सारी चीजों को अपने दिमाग में, ख्यालों में बसा लेना। कौन कौन से? पहला है मंथ, दूसरा है सीजन, तीसरा है ईयर, चौथा है सेंचुरी। अभी दिमाग में पूछेंगे, अभी कंफ्यूज हो जाओगे। अभी भी विनोद सेशन ही लिख रहे हैं, सीजन हम कह रहे हैं तो सेशन लिख रहे हैं। क्या बताऊं मैं, मैं सीजन कह रहा हूं, S E A S O N, season लिखने, ये सेशन लिख रहे हैं। सेशन तो दूसरा बात होती है। हाँ देखो जल्दी से, हाँ Bobby will go to Delhi in लिखो, हाँ Bobby will go to, will go to Delhi in summer season लिखो। हाँ तो क्या हो गया बताओ जल्दी से। Bobby will go to Delhi in summer season बताओ। Bobby will go to Delhi in summer season. अब देखो यहाँ कोई सीजन लगाने की कोई जरूरत थी नहीं थी ना, तो सीजन कभी-कभी आप हटा देते हैं, कभी-कभी इसको भी गलती मान लेते हैं, लेकिन मोस्टली जगह आप देखेंगे सही रहता है। तो पहले आप क्या कहोगे परीक्षा में अगर आ गया, ठीक है, हाँ, तो मैंने क्या कहा कि Bobby will go to Delhi in summer season, तो कभी-कभी इन समर लगाने की कोशिश किया करो। हाँ, लेकिन मैं ये कह रहा हूं सौम्या कि आप सीधे इस पे नहीं फोकस करोगे, ये तो कभी-कभी समर सीजन लोग बोलते हैं, लेकिन आपको फोकस क्या करना है, पहले पार्ट ऑफ स्पीच पे फोकस करना है, फिर जाके समर सीजन वाले जब कोई कमी नहीं नजर आएगी तब समर को सीजन को हटा देना। तो केवल लिख देना Bobby will go to Delhi in summer, और समर के साथ तो इन लगेगा ही, चूंकि मौसम है, ऋतु है, तो यहाँ पे भी इन, इन समर लगेगा। जब आपने समर बोल दिया तो समर ऋतु है, समर में सीजन लगाने की कोई जरूरत है बताओ, यस और नो? अगर आपने समर बोल दिया तो समर मीन्स ही तो सीजन होता है, समर माने ही मौसम है ना, तो मौसम है मेरे यार, बदलना जाना मौसम की तरह, तो मौसम है, तो Bobby will go to Delhi in summer. तो इसलिए ध्यान देना, हम ये नहीं कह रहे हैं ये समर सीजन का ही, आपको कहीं मिल सकता है तो ये नहीं हमारा आके कपार फोड़ने लगना कि सर पे बताए थे। चलिए अब आपको आपकी गलती है, ऐसा ना करना। हाँ तुम लोग बहुत ही खतरनाक हो, तुम लोग खतरनाक आदमी सबसे खतरनाक जानवर है ना। हाँ लिखो, man is the most dangerous animal.
on the planet. लिखो सभी लोग। हाँ, man is the most dangerous animal on the planet. तो प्लेनेट पे रहने वाला आदमी क्या है? सबसे खतरनाक जानवर है, और सबसे खतरनाक जानवर हम ही आप हैं। हम ही आपको स्वर्ग बनाना है पृथ्वी को, और हम ही आपको नरक बनाना है। ना तो स्वर्ग है ना तो नरक है। हाँ, ये हमारे जो बहुत ज्यादा वो जो बाबा वाबा थे, हाँ, बहुत ज्यादा बड़े लोग थे, पढ़े लिखे समझे जाते थे, उन्होंने गलत नियम बना दिया। पाखंडी लोगों ने बना दिया एक स्वर्ग है एक नरक है, ना तो स्वर्ग है ना तो नरक है। There is no hell, there is no heaven. लिखो there is no heaven, heaven, there is no hell. बनाओ लगी सभी लोग। अब देखो, किसी जब एग्जिस्टेंस की बात होती है किसी जगह, जब आप लिंकिंग वर्ब की बात होती है कंप्लीमेंट्री की, तो देयर लगाते हैं। लिखो there is no hell, there is no heaven, there is no hell, there is no heaven. मैं बार बार वाक्य रटाता हूं क्योंकि परीक्षा में आपको यही वाक्य मजबूत करते हैं लिखने में, इसलिए वाक्य जो बोलो उसको तुरंत याद कर लिया करो। शायद यही आ जाए नरक है ही नहीं, स्वर्ग है ही नहीं ट्रांसलेशन में, तो लिख लो there is no heaven, there is no hell. ना तो हेवन है ना तो हेल है, ठीक है। हाँ, ये केवल एक इमेजिनरी वर्ड है। अब आज के बाद आप लोग कभी भी कोई कहेगा स्वर्ग जाओगे, बोल दोगे नहीं हमको ये नरक में रहने दीजिए। पृथ्वी को स्वर्ग बनाना है, पृथ्वी को नरक बनाना है। हमें ही दुनिया में हमने कहा ना, हाँ, तप और हम्म, क्या बनाए थे तप बल करके एक बार बताया था, हमें जिंदगी नहीं गंवानी है, ऐसे करके हमने एक बार को तो ध्यान देना, ना तो हेल है ना तो हेल। हाल लिख दिए क्या अमित सिंह, हाल में परीक्षा दोगे क्या जाके वहां पे? हेल, हेल हम बता रहे हैं, एच ई एल, एल तो आप बता रहे हो। हाँ, but you can make it, सही कह रहे हो, हम इसे स्वर्ग बना सकते हैं। माँ के आंचल तले स्वर्ग है, माँ के आंचल तले जाओ और महसूस करो तो स्वर्ग मिलेगा आपको। मैंने एक लेसन बहुत अच्छा पढ़ाया था, आप लोगों को शायद नहीं पढ़ाया होगा, आप लोगों के दुर्भाग्यवश नहीं पिछले साल पढ़ाया था। हाँ, चाइल्डहुड लेसन मैंने पढ़ाया था। तो कोई देयर इज नो हेल मतलब ना तो नरक है ना तो स्वर्ग है, ना तो कोई है, कुछ भी नहीं, हम ही आप स्वर्ग और नरक बनाते। साठ लोग देख रहे हो, अगर सभी लोग लाइव शेयर करोगे तो ये हो जाएगा सौ के ऊपर। तो अधिक से अधिक बच्चों तक पहुंचाओ इस मैसेज को। देयर इज नो हेल मतलब हो जाएगा कोई स्वर्ग नहीं है, देयर इज नो हेवन मतलब कोई ना तो स्वर्ग है ना तो हेल है। Neither is there is hell, अब लिखो नाइदर से बना दो, neither there is hell, neither there is hell, neither there is heaven. लिखो नाइदर से बनाओ, ना तो स्वर्ग है ना तो नर्क है। लिखो सभी लोग, नाइदर को नीदर बोलते हैं ना, neither there is hell neither there is heaven. लिखो सभी लोग, नीदर से बना दो, नीदर से, नीदर, ना तो स्वर्ग है ना तो नर्क है, नर्क है। हाँ, अभी बाकी मैं पढ़ता हूँ सिंटैक्स पे, याद रखना मैं बता रहा हूँ अभी। हाँ, नीदर को नाइदर बोलते हैं कुछ लोग, कुछ लोग नीदर बोलते हैं, तो लिखो नीदर देयर इज है। हाँ हाँ, पूजा पाठ देखो प्रीति ने लिख दिया, पूजा पाठ करके हमें अपनी जिंदगी नहीं गंवानी है, तप और बल पर हमें अपनी जिंदगी बनानी है। हम अपने बच्चों से बार बार कहते हैं जो हमसे जुड़े हैं कि हमने पौधों को इतना पानी दे दिया GIC में कि ये पूरी जिंदगी भर अगर सूरज शिवलिंग पे चढ़ाता रहेगा शिवलिंग में, काम करिए जिससे पूरे समाज में और पर्यावरण से। आप शिवलिंग पे पानी या पान जल देने से क्या फायदा? आप पानी गिराओ जाके एक बाल्टी, अगर आपको गिरा तो इतना पानी दे दो, इतना लोगों को कल्याण कर दो जीव को, तो जीव तुम्हें उत्पत्ति मिलेगी आपको। हाँ, नीदर निगेटिव है तो neither there is hell, neither there is hell और there is neither nor there is heaven. लिखो सभी लोग, neither there is hell nor there is heaven. याद रखना बेटा, यहाँ पे सौम्या याद रखना, नाइदर के सामने अगर नीदर के सामने देयर है तो उसके बाद नार के सामने भी देयर आना चाहिए। हाँ, तो दोनों सही है आपका। तो अब बताओ देयर इज नो हेवन को देखो, नीदर खुद आप निगेटिव है इसलिए वहां नो हट गया। समझ में आ गया? हम लोग रहे थे there is no heaven, there is no hell. अब बताओ नीदर लग गया इसलिए क्या हो गया, वहां से नो हट गया। बोलेगा कोई क्यों हटा तो बता देना कि यहाँ पे नीदर खुद क्या है, नीदर क्या है एक प्रकार से बता देना उसे, नीदर क्या है बोल देना, ये खुद निगेटिव है, नार निगेटिव है, तो नीदर नार निगे, नार निगेटिव है। हाँ, अब लिखो या तो स्वर्ग है या तो नरक है, तो ईदर लिख दो, यन हटा दो, either there is heaven, there either or there is hell लिखो। कुछ लोग कहते हैं या तो स्वर्ग मिलेगा या तो नरक मिलेगा, तो ईदर लिख दो, यन हटा दो बेटा, ईदर, हाँ हाँ ईदर लगा दो, ईदर बेटा लगा दो। अब है या नहीं, हम तो grammar पढ़ा रहे हैं आपको। Either there is hell or, हाँ ईदर के साथ आर लगेगा ना कि नार, तो अब बना दो either there is hell or there is heaven लिखो। हम्म, either there is hell or there is heaven, इस तरीके से बना दो। कौन फोन आ रहा है, एक दे दीजिए, किसका है,
किसमें?
नाम पढ़िए।
मैनेजर साहब, मैनेजर साहब।
हाँ हाँ रखिए अभी उनका, काट दीजिए। हाँ क्या हो जाएगा, हाँ दीजिए दीजिए, उठा लेते एक मिनट, इमरजेंसी नहीं हो, हो जाएगा either there is hell or there is heaven, ठीक है, समझ गए। हाँ आकाश पिता है और धरती माँ है। चलिए अच्छा, जहां रह रहे हो उसे बीच में सब है और ऊपर नीचे कुछ नहीं, माता पिता बीच में जहां पे सृजन है वही। हाँ मानो तो सब। हाँ आगे देखो, अगला बनाओ सभी लोग, तो समझ में आ गया सभी लोग। अब ध्यान ध्यान देना, इधर देर के पहले आया, जिस पार्ट ऑफ स्पीच के सामने, ठीक है, इधर है, जैसे इधर के सामने अगर पार्ट ऑफ स्पीच रहेगा उसी के सामने आएगा। हेलो, हाँ सर नमस्ते, हेलो हेलो, कट गया, हम्म, लगेगा नेटवर्क ही नहीं रहता, दिमाग खराब।
हाँ कोई बात नहीं है, हमने कहा था पिता तो है ना, तो ड्राइंग, ड्राइंग बना दिए हैं मैंने। ग्यारह में आप याद रखना, मैंने कहा था बीच में जो क्षेत्र है उसी पे हमें सबसे ज्यादा फोकस करना है। भी फर, हम मानते हैं गंगा हमारी पृथ्वी माँ है और आकाश पिता है, उसमें एक बात आपने नहीं, आपने डाविस थ्योरी भी बताई थी, आप लोगों ने को बहुत डीपली मैंने उसको समझाया था, है ना। पर क्या है, आपको उसको पढ़ना पड़, मानना पड़ेगा, मैं नहीं कह रहा हूं, लेकिन आकाश और पृथ्वी दोनों किस पे डिपेंड करते हैं? हमारे पर्यावरण पर डिपेंड करते हैं। जो हम एक्टिविटी करते हैं बेटा बीच में, पृथ्वी, आकाश और पृथ्वी के बीच में जो केंद्र है, ठीक है, इसको जो मिडल में है उसी पर जो काम करते हैं उसका प्रभाव सीधे पृथ्वी पड़ता है, उसका प्रभाव सीधे जो है आकाश में पड़ता है, है कि नहीं बताओ तुम ही। मुस्कान ये बताओ कि जो हम पर्यावरण प्रदूषण फैला रहे हैं, मैंने उस पर जोर भी दिया था, मैंने कहा था हाँ आकाश और पृथ्वी है, यदि हम बीच में एक्टिविटी सही नहीं नहीं करेंगे तो उसका प्रभाव सीधे आकाश और पृथ्वी पर जाएगा। तो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट हम बीच में क्या काम करते हैं। जैसे रसिया आप यूक्रेन वार का अपडेट है, रसिया और यूक्रेन में हमेशा वार चल रहे हैं, तो इसका हम बीच में क्या कर रहे हैं, ये तो बीच में हो गया ना, एक पृथ्वी नीचे है और आकाश ऊपर है, ठीक है, तो दोनों के बीच में एक्टिविटी जो रसिया और इसका चल रहा है दोनों के बीच में, ठीक है, रसिया इज फाइटिंग रेगुलरली, लगातार कंटिन्यूअसली दे, ठीक है, both countries are continuously fighting, दोनों लगातार लड़ रहे हैं, इसका प्रभाव किस पर जा रहा है सोचो। It is very dangerous, it is very dangerous, किसके लिए? It is very dangerous not for only human being but for heaven but for hell, ठीक है, पृथ्वी पर भी एलिंग प्लेनेट, बहुत अच्छा मैंने बताया था। चलो अच्छा, तो आपको ध्यान देना है कि सबसे ज्यादा अगर इंपॉर्टेंट रखता है, आकाश हमारे पिता हैं, माता हमारी पृथ्वी है। यदि हम बीच की एक्टिविटी को सुधारेंगे, अगर गलत करते हैं तो हमारे पिता भी नाराज हो जाएंगे, माता भी नाराज हो जाएंगी। तो सबसे ज्यादा डिपेंड करता है बीच का जो, उसको डाविस थ्योरी अभी मैं बताने लगूंगा काम गड़बड़ हो जाएगा, ठीक है, इसलिए हमें अब आगे बढ़ने दो, ये इस पे टॉपिक पर आएगा नहीं, ठीक है। हाँ अब बताओ जल्दी से लिखो। हाँ अब देखो ध्यान देना कि लिखो, कोई पॉइंट दिखाने के लिए एट लगता है, लिखो पॉइंट के लिए एट आता है, लिखो पॉइंट के लिए एट, पॉइंट लिखो, पॉइंट माने होता है एट, एट, हाँ हाँ बनाएंगे, बनाएंगे कभी, रसिया और यूक्रेन पर भी बनाएंगे। चलिए बनाइए आप लोग। हाँ पॉइंट के लिए एट, और लिखो पॉइंट के लिए एट लगता है, लेकिन लॉन्ग डायमेंशन के लिए जो रेंज के लिए इन लगता है, लिखो सभी लोग range, R A N G, R range, range के लिए इन लगता है।
हाँ, इन रेंज, रेंज माने क्या होता है, रेंज माने क्या होता है, जिसके इसकी रेंज कितनी है, देखो इतनी बड़ी है, ये रेंज है, है ना। अब देखो ये देखो इसमें ये पेन देख लो, पेन देख लो, पेन का ये पॉइंट है, देखो ये क्या है, पॉइंट है, तो ये क्या कहेंगे, पॉइंट। और लेकिन रेंज को देखा जाएगा तो पेन की रेंज यहां से यहां तक है, तो रेंज का मतलब लंबे के लिए जब रेंज दिखेगा तो हाँ, और रेंज का मतलब इन कहाँ लगता है, जब बहुत बड़ी चीज का परिणाम आता है, रिजल्ट आता है। आप बताओ एट जो है, एट वहां लगता है जब छोटे चीज का परिणाम छोटे छोटे रेंज में आता है, तो पॉइंट। जैसे हम कहते हैं कि ठीक है, हाँ, तो जैसे लिखो, अब अगला बना लो, the train will depart, हाँ the train will depart, लिखो सभी लोग, the train will depart on 5:30 PM, लिखो, लिखो जल्दी से, हाँ लिखो जल्दी से, the train will depart at, हाँ ऑन लगाओ, the train will depart on 5:30 PM, लिखो सभी लोग, the train will depart on 5:30 PM, लिखो सभी लोग, हाँ the train will depart on 5:40 PM। बताओ अब बताओ 5:40 पीरियड हो गया, तो अब बताओ यहाँ पे 5:40 का रेंज, रेंज है, छोटी है कि बड़ी है। और दूसरा लिखो the train will depart in 5:40 PM, लिखो दूसरी जगह बनाओ the train will depart, ठीक है, तो हाँ इन 5:40 पीएम। हाँ सिंपल सा बताओ, यहाँ पे पॉइंट दिख रहा है कि आपको रेंज दिख रही है, बताओ आप, यहाँ रेंज दिख रही है कि पॉइंट दिख रहा है कि रेंज दिख रही है, बताओ। इन लगेगा, ऑन लगेगा कि एट लगेगा, बताओ सभी लोग, तीनों में से एक चुन के बताओ, इन लगेगा, ऑन लगेगा कि एट लगेगा, बताओ। देखो हमेशा याद रखना कि ये हमेशा जो एग्जैक्ट टाइम देगा उसको हम पॉइंट को एट मानते हैं, तो एट लगाओ सभी लोग, एट 5:30 पीएम, हाँ लिखो सभी लोग। हाँ अब देखो इसको बाई my watch होता है, याद रखना, हाँ लिखो एट लगाओ, एट 5:30 पीएम, एट 5:40 पीएम, लिख दो तीन चार तो, तो अपने आप याद हो जाएगा। एट, हाँ एट लगा के लगाओ, एट 5:30 पीएम, हमेशा एट लगेगा।
अब बताओ एक एक मिनट का टाइम है, उसमें हम कितनी रेंज दिखाएंगे? बहुत बड़ा रेंज हो जाएगा। बताओ साठ सेकंड का टाइम होता है, साठ सेकंड को आप रेंज मानोगे तो रेंज का थोड़ा एक परिमाण याद रखना रेंज का। अब उस तरीके देखने लगो कहीं भी रेंज आप तो हर जगह रेंज बना दोगे। तो एट लगाओ, at five fifty P M, at six thirty P M, और लगाओ ऐसे बना के चार पांच लिख दो ताकि आपको याद रहे, हमेशा के लिए याद हो जाए। अगर आप ये रेंज अपने बनाओगे तो हर जगह बन जाएगा, लेकिन मैं कह रहा हूं at at six P M, at four five ऐसे करके बना लो, ठीक है। हाँ तो याद रखना आप लोग कि क्लियर अपने दिमाग में लिखने ना एट, आप एट वाले पे कभी गलती नहीं करना आप लोगों को। अब लिखो in the morning in the evening, लिखो in the morning in the evening, लिखो in the morning in the evening, in the morning और इन द इवनिंग लिखो सभी लोग। अब बताओ इन द मॉर्निंग में जो सवेरे अगर ट्रेन जाती है तो एक रेंज दिखने लगी ना, इसकी रेंज लंबी है, एक समय की रेंज लंबी है। आपको दिन में कितने घंटे होते हैं? मैक्सिमम बारह घंटे, चौबीस घंटे दिए पूरे होते, ठीक है। तो बताओ ये लंबा है कि छोटा है? बताओ आप लोग, बताओ लंबा है कि छोटा है? बताओ। ट्वेंटी फोर आवर्स में मॉर्निंग की रेंज है एक ना, सुबह कितना बजे से रेंज हो जाए? चार बजे से ही लोग सुबह बोलने लगते हैं। तो सुबह कब तक चलती है? दोपहर तक चलती है। तो एक रेंज हो गई। इन द इवनिंग में शाम भी लंबे समय तक चलती है। तो जब रेंज दिखाई दे तब आप इन लगाओ। बताओ एट नाइट भी होता है, इन द नाइट भी होता है। एट नाइट का मतलब अगर हम कहते हैं कि कब आए मेहमान, कब आए, जैसे आप हमारे यहाँ कोई भी आ गया, मान लीजिए डार्क वाटर जी आते हैं हमारे यहाँ, और हम कहेंगे वो कितना बजे आए, एट नाइट, इसका मतलब हमें मालूम है वो पॉइंट। अगर मालूम नहीं है, ठीक है, तो इन द नाइट लगाएंगे। तो एट नाइट भी होता है, इन द नाइट भी होता है। लिखो सभी लोग, at night in the night लिखो सभी लोग बेटा, at night in the night, ये दोनों लिखो बेटा सभी लोग। हाँ मेरे बच्चों लिखो in the night at night, at the at night in the night लिखो। हाँ देखो ध्यान से, एट द नाइट नहीं लगाओगे, एट नाइट केवल लगाओगे, इसलिए गलती नहीं करना है। परीक्षा में एट द नाइट रहेगा तो तुम कंफ्यूज रहोगे। At night in the night दोनों ध्यान देना, एट के साथ नाइट के साथ एट आएगा और दूसरा इन द नाइट. समझ रहे हो कि मेरी बात की नहीं? यस are no बोलो। अब देखो जैसे मैंने कहा कि मनीष जी हैं वाई टी एफ एफ से जुड़े हैं, जैसे ये हमारे यहाँ आए रिश्तेदारी मतलब अपने यहाँ थोड़ी देर के लिए आए, हमने कहा मनीष जी इस समय आए, कितना बजे, चार बजे आए, पाँच बजे आए, किस समय आए, ठीक है। हम्म। आपको क्लास टाइम देखो अभी बहुत टाइम चलेगी, ठीक है। हाँ अभी आठ बज रहा है, अभी पूछने लगी क्लास टाइम कितना टाइम चलेगी। चलो हाँ एट नाइट। अब देखो, देखा बेटा हम समझ लो, एट के बाद दा मत लगाना, इन द नाइट रहेगा लेकिन एट द नाइट नहीं रहेगा, एट नाइट रहेगा, है ना। हाँ लिखो तो एट नाइट वाला एग्जाम्पल याद रखना, एट नाइट रहेगा, एट द नाइट नहीं लगाना। अगर एट द नाइट लगाओ, बट मान लो कि तुमने गलत कर दिया, तो हाँ सोलह लोगों ने पसंद किया, थैंक यू वेरी मच सोलह लोगों को। एट नाइट का मतलब क्या हो जाएगा? हाँ रात में, इसका माने क्या हो गया? रात, रात में। और इन द नाइट का मतलब हो गया कि पूरी रात की अवधि। तो एट नाइट लिखो पॉइंट शो करता है, और इन द नाइट एक रेंज शो करता है। लिखो लिखो, हाँ लिखो एट नाइट के सामने लिखो पॉइंट शो करता है, और इन द नाइट का मतलब होता है, हाँ हाँ पॉइंट शो करता है, एक छोटी अवधि शो करता है। और अगर इन द नाइट आएगा, आप जैसे घोड़ा क्या हो गया लिखो, बता, the horse died in the night होगा कि the horse died at night, लिखो क्या हो जाएगा, बनाओ सभी लोग। The horse died in the night होगा कि the horse died in the night? हाँ यस, डार्क वाटर आपको हम पहचान नहीं रहे हैं। यदि आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं। और आप अगर नए हैं, आपके और पढ़ने वाले इच्छुक बच्चे हैं जो असहाय हैं कोचिंग करने में या किसी तरीके से गाइड पाने में, तो उन्हें बोलिए कि अभी तक अब इस मैं क्लास में बहुत इस रिजल्ट ओरिएंटेड पढ़ा रहा हूं, तो जुड़े। हाँ हाँ, तो अब ध्यान देना आप लोग। हाँ अगला बनाइए जल्दी से। हाँ अगला बनाइए आप लोग। हाँ क्या मैंने बोला है? हाँ the horse died in the night होगा कि ऑन द नाइट? हाँ the horse died in the night होगा, क्या होगा बताओ? In the night, very good, the horse in the night हो जाएगा। जब आप अगर घोड़ा सोए, आप जो है क्या किए, घोड़ा को बांधे थे और रात में कब मर गया घोड़ा कुछ पता ही नहीं चला, तो ऐसे में जब आपको पता ही नहीं चले कि घोड़ा कब मरा आखिर, तो जब आपको पता ना चले तो इन द नाइट लगाओगे। लेकिन अगर कोई आपके यहाँ मेहमान आते हैं, कोई आता है और आप उनकी आवभगत करेंगे तो उनका इंतजार करते हैं ना, आप इंतजार करते हो ना। हाँ तो the horse died in the night होगा ना कि एट नाइट होगा। कोई आपको कंफ्यूजन कर सकता है लेकिन आप मानना मत। तो the horse died at the night, at night नहीं होगा, the horse died in the night. जब आपको पता ही नहीं कितना बजे वो ब-, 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 घोड़ा मरा, तो आप कैसे कह सकते हो कि एक पॉइंट है, लेकिन आपको ठीक है। हाँ तो एट नाइट तब लगेगा जब किसी के आने जाने की सूचना हो, कोई निश्चित फिक्स हो, ठीक है। हाँ इन द नाइट, हाँ इनके साथ द लगता है। चलो अच्छा आगे लगाओ, दूसरा बनाओ, जाने दीजिए। हम्म। हाँ लिखो Rita lives in twenty five Kamla Das road, road लिखो रीता, रीता लिखो रीता, हाँ, इनके साथ दा भी लगता है। हाँ डार्क, हाँ आपका बात सही है। द हॉर्स बोले हैं, हाउस नहीं बोले हैं। हाँ, आज भी अट्ठारह लोग लाइक कर दिए, बहुत बहुत शुक्रिया। और बीस आंकड़ा फिर भी छुएगा ही, क्योंकि ये तो कोई वो चीज़ें नहीं है। लगातार आप लोग प्यार दे रहे हैं, बहुत बहुत मोहब्बत दे रहे हैं, शुक्रिया। आप सभी को खुशियां मिले, आनंदित रहो। अगला बताओ क्या हो जाएगा? एट नाइट, हाँ the horse died in the night होगा। हमने एट नाइट नहीं बताया, हमने इन द नाइट बताया, ठीक है। हाँ दूसरा आप लोग बनाओ, रीता लिप्स लिखो, रीता लिप्स, लिप्स इन, हाँ लिखो रीता लिप्स इन 25, हाँ रीता लिप्स इन 25 कमला नेहरू मार्ग, लिखो कमला नेहरू मार्ग इलाहाबाद में है ना। हाँ रीता लिप्स लिखो। हाँ ये चीज मैं डार्क वाटर कभी आपको बताऊंगा कि क्यों दा लगता है, अभी आज आप देख लीजिए। रीता लिव्स इन 25 कमला नेहरू मार्ग, ठीक है, मार्ग का स्पेलिंग तो क्या हो जाएगा यहाँ पे आप लोग बताइए सभी लोग। हाँ तो क्या हो जाएगा, रीता लिव्स इन 25 कमला नेहरू मार्ग, सही है गलत है बताइए जल्दी से, क्या होगा यहाँ पे? ये सही है गलत आप ही बताइए आप लोग, सही है नहीं गलत है। हमेशा जब भी एड्रेस दे दिया जाए, कमरा नंबर, मकान नंबर, कोई भी नंबर डिजिट दे दिया तो एट लगता है। लिखिए आप एट लगा के बनाइए। हाँ रीता लिव्स एट 25 लगाइए, फिर कमला नेहरू मार्ग लिखिए आप। ये गलत था इसीलिए मैं कह रहा हूं एट लगेगा। जैसे कोई आपका घर का नंबर है और घर का नंबर दे दिया गया तो आप एट लगाना, कोई घर का लिखो, हाउस नंबर लिखो, एट प्लस हाउस नंबर लिखिए सभी लोग। पहली बात तो लिख लीजिए, एट के बाद दा मत लगाओ ना, एट के बाद दा मत लगाओ। रीता लिव्स एट, उसके बाद दा मत लगाओ, ठीक है। उसके बाद एट 25 फिर कमला नेहरू मार्ग लिख दीजिए। हम्म, रॉकी सही लिखे हैं, रॉकी रॉक्स का एकदम रॉकी की तरह सही है, ठीक है। हाँ चलिए आगे, थैंक यू वेरी मच, 20 पहुंचा दिया आप लोग आंकड़ा, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों को प्यार और मोहब्बत के लिए शुक्रिया। हमें ज़्यादा की ज़रूरत, हमें उनकी ज़रूरत है जिनके पास सपने हैं, हमें उनकी ज़रूरत नहीं जो अपने हैं। तो जो सपने लिए हुए हैं, हमसे जुड़े हुए हैं, लगातार उनकी ज़रूरत है। हाँ अब हाउस नंबर ही नहीं, गली नंबर भी हो सकता है, नंबर याद रखना, नंबर, ठीक है। हाँ ठीक है, याद रखना, नंबर याद रखना। आप नंबर वाली बात किस पे आई थी बताओ? हाउस नंबर की कहीं बात आई थी कि कहीं याद है तो बता दो सभी लोग। अगर हाउस नंबर की कहीं बात याद है तो बता दो। एक स्टोरी हम लोग पढ़े थे बहुत अच्छा, अगर वो याद हो तो बता दो। और इतना बढ़िया से मैं डूब के पढ़ाया था, कहने वाली बात नहीं। लेकिन तुम ग्यारह के बारह के बच्चों, ठीक है, मुझे समझे तब तक लेट हो चुकी थी, है ना। लिखो, तुम लोग का बेसिक इतना कमजोर रहा। हाँ, एट द एड्रेस, देखो द एड्रेस में इतना बेहतरीन ढंग से आपको बताए थे, ठीक है। हाँ, तो इन सारी चीजों को अगर याद करोगे कभी आप लोग जाके तो तुम्हें लगेगा ग्यारह में जो भी चैप्टर आप लोगों को पढ़ाए गए थे पूरा नहीं हुआ था सिलेबस, लेकिन मैंने डूब के पढ़ाता, पढ़ाया था, इसलिए आप लोगों को नहीं पूरा हुआ था, है ना। मैंने समरी नहीं बताते थे, एक एक लाइन पढ़ाए थे, इसलिए आपको याद रखना था एड्रेस में। तो आप बताओ वहां पे ऐड लगेगा ना, तो इसीलिए मैंने इसको याद करा दिया कि आप हाउस नंबर की बात आएगी तो आप आन वान मत लगाना, दिमाग ना खवाना, सीधे लिख देना। हाँ, मार्कोनी स्ट्रीट था, रूम नंबर 46 था और मार्कनी स्ट्रीट था, हाउस नंबर था, रूम नंबर नहीं बेटा था। हाँ, रूम नंबर नहीं था बेटा, हाउस नंबर था। हाउस नंबर लिख दो बेटा, रूम नंबर नहीं था। 46 हमारे ख्याल से वहां हाउस नंबर था। अब ये कभी याद रखना, ये देखो पीछे की चीजें भी आप, आपको दिमाग में रहनी चाहिए। हाँ, इतना दिमाग तेज वहां पहुंचे कि लगे हाँ तेज है दिमाग। चलो अच्छा, दूसरा बनाओ। समझ में आ गया कि नहीं? अब लिखो मोशन के लिए इनटू आता है और रेस्ट के लिए इन लगता है। लिखो जल्दी से, मोशन के लिए लिखो, मोशन लिखो, गति, मूवमेंट लिखो, मूवमेंट लिखो, हाँ मूवमेंट लिखो, मूवमेंट, मूवमेंट लिखो, मूवमेंट लिखो या मोशन, मोशन और मूवमेंट एक साथ लिखो, इन और ऑन लगाओ, मोशन और मूवमेंट लगाओ, मूवमेंट, मूवमेंट नहीं बोला बेटा, मूवमेंट बोला, M O V E, moment नहीं, M O T I N, motion हो गया। मूवमेंट माने होता है मूवमेंट, मूवमेंट मतलब होता है गति। हाँ, इन दोनों के लिए इन और ऑन आता है, लिखो इन और ऑन, इन और ऑन, इन और ऑन लिखो, इन और ऑन, ये दोनों लिख दो बेटा, इन और ऑन लिख दो दोनों, इन और ऑन, इन और ऑन आता है, ठीक है, इन और ऑन। और <laughs> उल्टा लगा दिया, इंटू और अपान आता है, इंटू और अपान लिखो, इंटू और अपान लिखो, इंटू और अपान लगाओ। ये रेस्ट के लिए आता है, ये रेस्ट लिखो, रेस्ट लिखो, रेस्ट, सभी लोग उल्टा कर दिया है ना। यही देखो, जब गुरु भी अंधा वो रहेगा, कम जैसा रहेगा वैसा ही चेला बनते हैं, और आपको कोई खबर नहीं है कि सर गलत बता रहे हैं, सर सही बता रहे हैं, है ना। इंटू अपान लगता है, मूवमेंट ऑफ मोशन के लिए इंटू और अपान लगता है। बताओ तुम लोग, जैसा बता रहा हूँ, एक भेड़ आगे चल रही है तो दोबारा तो उसी में गिर जाओ जाके, यही है ना। हाँ, इंटू और अपान लगेगा। आप बताओ, मैं बोल, आप बताओ इतनी कम पढ़ाई की हो, इतना छोटा रूल में आप गलती कर रहे हो, है ना। हाँ, आप कहोगे आपकी गलती, मेरी गलती नहीं है। तुम्हें अगर वोट देने पहले से तुम्हें अपने से पढ़ के जाना है कि आप क्या पढ़ रहे हो। आपका भी तो एक पढ़ाई होनी चाहिए, एक भी समझ होनी चाहिए कि सर क्या बता रहे हैं, क्या सही होगा क्या गलत। अगर मैं नहीं देखता तो बता के चला जाता, आप नियम लिख देते, वही बार बार नियम पढ़ते हैं, रूल और रेगुलेशन पढ़ते आराम से। हम तो प्रैक्टिस करा रहे हैं, लिखाए सब गए हैं, बस जो आने वाले हैं उसी पर प्रैक्टिस कर देना, शायद इसी पर आता है। तो इंटू और अपान मोमेंट आता है, मतलब गति के लिए आता है, चाहे मोमेंट होगी चाहे मोशन। और रेस्ट के लिए क्या आता है, अगर रेस्ट मूड में है, जैसे आराम से, ये रेस्ट में है, देखो मैं रेस्ट में हूं, जब स्थिरता रहेगी, स्टेबिलिटी रहेगी, तब उसके लिए इन और आन आएगा। और जब गति रहेगी और मोशन रहेगी तो उसके लिए इनटू और अपान आता है। समझ गए कि नहीं? हाँ हाँ, कार is at rest, जब जो कार अगर रेस्ट पे रहेगी, कार अगर रेस्ट मूड में रहेगी तो आप लगाओगे क्या, लिखो, अच्छा दूसरा बना दो। हाँ, the frog jumped in the well, लिखो the frog माने मेढक, जंप माने कूद गया, हाँ मेढक कुएं में कूद गया, इसका बनाओ ट्रांसलेशन, मेढक कुएं में कूद गया, बनाओ जल्दी से, मेढक कुएं में कूद गया, बनाओ सभी लोग, मेढक कुएं में कूद गया, बनाओ सभी लोग, इसका ट्रांसलेशन बनाओ, मेढक कुएं में कूद गया, बनाओ सभी लोग ट्रांसलेशन। आज स्कूल है कि नहीं दीपांजलि, स्कूल में आना है कि नहीं तुम लोग को? मेढक कुएं में कूद गया, बनाओ सभी लोग, मेढक कुएं में कूद गया। अच्छा स्कूल है, स्कूल आना है मतलब ब-, कल विदाई हम सोचे हो गई तुम लोग। हाँ चलो अच्छा। The frog the frog jump into the well, हाँ ये सही बना इंटरफेरेंस ने। अब मेढक कूदेगा तो पानी में ऊपर नीचे जाएगा ना, तैरेगा ना, स्विम करेगा ना। हाँ चलो अच्छा, तो क्या हो जाएगा, हम तो कहेंगे जितना दिन चल रहा है आओ रोज पढ़ने, तो क्या हो जाएगा, the frog jumped into the well, हो गया ना। जब एकदम पढ़ाई ना हो तब मत आओ। The frog jumped into the well हो गया। हाँ तो क्या हो जाएगा, जब the frog jumped into the well हो गया ना सभी लोग।
कौन सर बताए थे? The frog jump into the well. अब बताओ कुआं में जब गिरेगा मेढक तो क्या होगा? जंप करेगा ना, है ना? आज छुट्टी है क्या? आज कल और परसों तीनों दिन छुट्टी है क्या? हम्म चलो अच्छा। हाँ मेरे बिना नहीं आओगे तो वह ठीक रहेगा, क्योंकि हम यहाँ हैं, है ना। हाँ हम तो आराम से हैं, हम तो बहुत एंजॉय के साथ कर रहे हैं। हाँ मैं सारी चीजें शेयर कर देता कल वाली, तो तुम लोग कहते हैं हाँ सर ठीक से हैं।
बैग वाले ले सर।
मैं बड़े खुश हूँ। हाँ, बना ले लीजिए, उसका निकाल दीजिए सामान। देखो कुछ है,
अभी कितना देर क्लास चलेगा?
बस थोड़ी देर चलेगा।
क्योंकि मैं जाने वाला हूँ लाइब्रेरी में।
हम्म। कितना बजे जाएंगे आप?
कि बस तुरंत जाने वाले।
आपका भी जियो है?
हाँ जियो।
उनका उनका
भाई साहब।
Yes sir.
तो आप उनके में रख दीजिएगा। हाँ अच्छा ठीक है, कोई बात नहीं, बुलाए हैं तो आप लोग जाइए। हमसे सोचे भुलाए हैं, हम लिखी थी। चलो अच्छा। यस, हम इसीलिए हमें अपना दिन याद है, रिमेम्बर है स्कूल डेज का। मैंने क्या कह दिया तो मैंने कहा था कि हमारे जीवन के सबसे खूबसूरत समय टीचर के साथ रहे हैं, नहीं तो मुझे समाज से एकदम नहीं लेना देना रहा है। अगर मुझे आगे बढ़ने में कोई प्रेरित किया तो स्कूल डेज किए हैं, मेरे टीचर्स किए हैं। जब मैं पढ़ता था तो मुझे स्कूल में टीचर्स ने प्रोत्साहित किया था, नहीं तो अगल बगल वाले तो मेरा जीना हमारा हम कर देते थे। ठीक है, गरीबी में अगर कोई प्रोत्साहित किया तो टीचर किए थे। इसलिए मुझे स्कूल डेज इतने अच्छे से याद हैं और इतना भावुक पल होते हैं कि कहने वाली बात नहीं। मेरे गांव वाले जब मैं निकलता तो कोई, आप जब पुअर रहेंगे, कंडीशन आपकी गरीबी में रहेगी, तो ऐसे में टीचर ही साथ देते हैं। अगल बगल वाले सिर्फ आपका इंसल्ट करते हैं, कहेंगे ये क्या पढ़ते हैं, इंटरफेरेंस तुम्हें कहते हैं कि नहीं, अगल बगल वो कहते होंगे ये क्या पढ़ता है, दिन भर पढ़ता है, ज्यादा पढ़ोगे कहोगे ज्यादा पढ़ता, नहीं पढ़ोगे कहेंगे लुखा है, घूमता रहता दिन भर। समझ में आया कि नहीं? तो दोनों ओर से आपको जीने नहीं देंगे। जो मेरा हिसाब से मेरे साथ घटित हुआ है मैं बताता हूँ। मुझे जहां से प्रोत्साहन मिला सिर्फ गुरु लोगों से मिला है। मैं घर से निकलता था, मम्मी पापा तो मान लीजिए काम ही में बिजी रहते हैं। जब आप घर से बाहर जाओगे, कहीं दूर जाते थे तो टीचर का प्रोत्साहन मिलता था, लोगों को अवार्ड मिलते थे, लोगों को प्रोत्साहन मिलता था, पढ़ाई में नंबर एक आते थे, अवार्ड मिलते थे, तो टीचर लोग प्रोत्साहित करते थे। उस प्रोत्साहित का जो है हमें नतीजा था कि हमें कभी भी डिमोटिवेट नहीं होते थे। नहीं तो गांव वाले में बहुत सारे लोग कहते थे क्या पढ़ता है क्या नहीं पढ़ता, बहुत सारी चीजें रहती थी। लेकिन जब सफल हो जाओगे गांव वाले अच्छा कहेंगे ही। जो मैं बताऊं, हाँ हाँ, समझ में आ गया कि ये मेरे जीवन की घटित कहानी है कि मुझे अगर देखा जाए मेरे पन्नों में सबसे, हमने कहा था यदि हमारे जीवन में अंतिम समय रहेंगे, अगर मैं सत्तर साल जीऊंगा तो एक साल काट लेना, मेरे गुरुजन को दे देना, मेरे शिक्षक हो जा पास जाए तो मुझे सबसे ज्यादा खुशी होगी। इसलिए मेरे जीवन का अंतिम पन्ना ना खुले तो ठीक है, वो दूसरे को समर्पित होता है, ठीक है। मैंने हमेशा यही कहते हैं, वो हमारे गुरुजन को समर्पित हो जाए, वो उन्हें मिल जाए जिन्होंने मुझे बना के यहाँ पहुंचा दिया, ठीक है। अब वो ज्यादा से ज्यादा से पन्ना जाके प्राइमरी के शिक्षक को मिले, लोगों को मिले, ऐसे लोगों को मिले, ना कि नॉर्मल लोगों को। ये सब सारी चीजें हम ये हमेशा सोचते हैं, है ना। तो गुरु बहुत बड़ी महान चीजें होती हैं। हम पढ़े, हम उनसे तेज हैं, लेकिन आज जाके उनसे मिलते हैं तो मुझे दूसरी भावनाएं होती हैं। हाँ, अब क्या बताऊं मैं, सियाराम मास्टर मेरे थे और मैं जाता हूँ मिलता हूँ, तो अब अगर मेरे अंदर आज उनसे ज्यादा मैं भले सफल हो गया, पर ये चीजें हैं कि जो बाबू स्टार्ट किया था उन्हीं के साथ यात्रा शुरू हुई थी। छोड़ो सब सारी चीजें बातें, है ना। मैं क्या करूं उन बातों को जो बीत चुकी हैं, बीत चुकी हैं, लेकिन अध्याय तो मेरे साथ जुड़ा ही वो उनका जीवन गुरु का। हाँ चलो अच्छा। और सेकेंडरी एजुकेशन बहुत ज़्यादा मायने रखती है, इसके बाद आपका कोई ख्याल रखने वाला नहीं रहेगा, आप यूनिवर्सिटी में चले जाओगे और या बड़े स्कूल में चले जाओगे, वहाँ कोई मतलब नहीं रह जाएगा, है ना। तो जो बारह के एजुकेशन होती है बहुत इंपॉर्टेंट होती है। यहाँ बच्चे पूरे मैच्योर होते रहते हैं, एक वयस्क कौन सी अवस्था में आ जाते हैं, किशोर अवस्था से रहते हैं और पूरी तरीके से बहुत तेज उफान रहते हैं, तो इसमें बहुत ज़्यादा अनुभव होते हैं। ये अनुभव कभी दोबारा मिलते नहीं। अभी आपको नहीं अनुभव होंगे, जब चार साल बाद आएंगे उसी स्कूल GIC से गुजरेंगे तो आपको अनुभव होने लगेगा। अनुभव बहुत बड़ी चीज होती है। अनुभव जब GIC के बगल से गुजरेंगे और राजकीय इंटर कॉलेज बरगढ़ देखेंगे और बाय the way हम लोग दिखे तो आपको लगेगा यहाँ काश रुक जाते हैं, लेकिन वो फीलिंग नहीं रह जाती। मैंने एक वीडियो आज शेयर किया होगा, एक वीडियो अपलोड किया होगा, आपको वो फीलिंग नहीं रह जाएगी। आप कहोगे Shailesh Sir मुझे पढ़ाओ, उसी अंदाज में पढ़ाओ, उसी हिसाब से बात करिए, नहीं हो पाती है। आप कोई कह दो तुम हमको ला के मिठाई खिला दोगे तब भी वो बातें नहीं रह जाएंगी, वो बेंच नहीं रह जाएगी, वो हम नहीं रह जाएंगे, वो, वो किस्सा नहीं रह जाएगी, वो कहानी नहीं रह जाएगी। वही एनिमी पढ़ाऊंगा अच्छा नहीं लगेगा, तुम मेरे सामने बैठे रहोगे अच्छा नहीं लगेगा, वो फीलिंग्स जुड़ी नहीं पाएगी। ये बात हो जाती है ना। हम तुम्हें प्यार जताएंगे, मैं अनुभूत होगे तुम्हें, तुम्हें वो पल याद आएंगे। तुम आके आना, चार साल बाद आना मेरे सामने और फिर बैठ जाना मेरे सामने और कहना कि सर पल वो लौटा दी भी वो चीजें नहीं बता पाऊंगा, क्योंकि मेरे अंदर वो कनेक्शन स्टार्ट नहीं हो पाएंगे कि हम आपको वो भाव दे दें। बस यही कहेंगे कि हाँ जो समय बीते हैं वो बहुत ही ठीक है, हाँ समझ में आ गया, बहुत ही मोमेंट होते हैं वो सारी चीजें, पर जो महसूस नहीं करते हैं ना, बच्चे पढ़े नहीं, मेरी बात सुने नहीं। अब दस ग्यारह के बच्चे आते, ग्यारह में उनको भावना दूसरी रहती है, वो पढ़ते नहीं है, जब निकलने लगते हैं तो समझते हैं, और समझते समझते दुनिया छूट जाती है हाथों से।
इसलिए जब हम निकलते हैं, जब छूटते हैं, तब महसूस होती है, ठीक है। जो हमें मिला होता उसकी कद्र नहीं होती है, और जब नहीं मिला होता तो उसकी सब्र नहीं होती। बात यह है, तो हम आपको मिले हैं इसलिए आप हल्का महसूस करते होंगे। जब हम आपसे बिछड़ जाएंगे या नहीं आते तब आप हमें महसूस करते। दो वर्ष हमने आपको मिले तो कुछ लोग महसूस किए होंगे, कुछ लोग महसूस ही नहीं किए होंगे। Who is Shailesh, why is Shailesh, वह गाली भी देता होगा, वो बातें भी करता होगा, भी करके आपने आड़ में मुझे कितना प्यार दिया ये आप दो साल में देखे होंगे। बहुत सारी चीजें होती हैं। तो जो मिला होता हमने आपको मिला और आप हम, लेकिन हमने एक चीज है कि आप मुझे मिले, इसे बहुत ही मुझे, मैं बोया हूँ, खुश नसीब हूँ कि मुझे आप लोग मिले। दो साल आप जैसे बच्चे मिले, आप लोग मिले, और आप कोई भी मिलता मैं दी जान से प्यार करता। ये मेरी आदत है कि मैं जो भी मिलता है उसके साथ कहीं भी किसी भी प्रकार से ऐसी चीजें नहीं होता है। हम्म, हाँ, कोई भी प्रकार से मैं अपने आप को मिस नहीं होने देता, नहीं होने देना है इसे किसी क्षण को मेरा ये होता है। और आपके साथ मेरे एक एक मोटिव सजाए गए हैं, जाके मेरे यूट्यूब पर देखना, मेरे गीत देखना, मेरे गाने देखना, मेरे संगीत देखना, मुझे देखना, यूट्यूब देखना, मुझे एक एक पल मैं सबसे ज्यादा सजाया हूं आप लोग का। पूरे GIC में जो बात कर रहा हूं वो एकदम क्लियर कर रहा हूं। तो मुझे खुशी है कि हमने हर पल का एंजॉय किया तुम्हारे साथ, ताकि वो पल याद आए जब तुम आओगे, ठीक है। हम्म, चलिए आगे देखना, छोड़ो।
भैया डिस्कनेक्ट करके देखिए चल रहा है आपका, मैं जा रहा हूँ।
कौन है?
सुनील।
मैंने जोड़ लिया अपना, देखिए शायद पकड़ ले, अगर नहीं पकड़े देखा जाएगा क्या करेंगे। समझ में आ गया सभी लोगों को? यस। अब मैं थोड़ा सा उस पर चला गया दूसरी बातों पे, आ जाओ इस पर। तो जब रेस्ट मूड में रहेगी कोई चीज, रेस्ट के सामने लिखो इन और ऑन लिखो रेस्ट मूड में। गुड मॉर्निंग। रेस्ट मूड में लिखो, रेस्ट मूड में, फिर नेटवर्क गड़बड़ हो गया। लिखो रेस्ट मूड में लिखो, रेस्ट, रेस्ट लिखो आर ई एस टी। नहीं सुनाई दे रहा होगा आप लोगों को शायद। रेस्ट लिखो R E S T, network ही नहीं है। आर ई एस टी लिखो। जब कोई चीज स्थिर रहेगी, रेस्ट मूड में रहेगी, देखिए रेस्ट में R E S T rest में, तो इन और ऑन लगेगा, और कोई चीज गति में रहेगी तो अपान और इनटू लगेगा, ठीक है, याद रखना। तो कोई भी जब वेल में कूदेगा कुआं में तो ही होगा। और एक चीज और है, कैटल हमेशा प्लूरल होता है, लिखो कैटल, लिखो कैटल हमेशा प्लूरल होता है, लिखो कैटल, कैटल लिखो कैटल। कैटल कई बार पूछा गया एग्जाम में, इसलिए लिख लो C A double T L E, cattle लिखो cattle, C A T T L E.
हाँ लिखो कैटल। कैटल हमेशा क्या होता है? प्लूरल। हाँ कैटल। एक, एक वाक्य बताओ, हुज कैटल आर दिस, लिखो सभी लोग, बनाओ। हुज कैटल आर दिस, लिखो सभी लोग। हुज कैटल आर दिस, लिखो सभी लोग। Whose cattle are this, whose में लिखो W H O S E, whose cattle are this, whose cattle are this लिखो। हुज कैटल आर दिस लिखो सभी लोग। हुज कैटल आर दिस लिखो सभी लोग। हुज कैटल आर दिस, ये सही है गलत है बताओ। हाँ ओके बाय। चलो आगे बनाओ, ये सही गलत, ये सही है कि गलत बता दो। तो मुस्कान तो बना दो इसको, तब जाओ। हुज कैटल आर दिस, ये क्या हो जाएगा? लेकिन ऑफलाइन जरूर देख लेना इसको। हुज कैटल आर दिस बताओ सही है गलत। अगर सही है तो यस लिखो, नहीं गलत है तो बताओ। कोई गलत है तो लिखो कि उसको सुधारो, अगर सही है तो ओके लिखो। सही है। हुज कैटल, कैटल में यस नहीं जुड़ता, कैटल ही प्लूरल होता है। अब समझ में आ गया कि नहीं? तो सोनम मौर्य आप कैटल्स में यस हटाओ
हम तो कल आए लेकिन देखा पैसे।
तो क्या हो जाएगा? कैटल में यस क्यों जोड़ रही है? हमने कहा कैटल ही प्लूरल होता है, तो क्या आप क्यों यस जोड़ दी बताओ हमको। हुज कैटल, हाँ देखो ध्यान से आप लोग, गुड मॉर्निंग। याद रखना हुज कैटल आर दीज होगा, दिस जो है सिंगुलर के लिए आता है और कैटल यहाँ प्लूरल है तो आर लगा है तो दीज आएगा ना। हुज कैटल आर दीज, तो आप हुज कैटल आर दिस, जब कैटल रहेगा नाउन है ना, और नाउन के लिए दिस आता है, प्रोनाउन दीज आता है ना। क्या बताएं मैं आपको, तो क्या हो जाएगा? दीज लिखो, हुज कैटल आर दीज, ये बनाओ।
क्या बताना भैया आपको Gyanchandra brothers. Whose cattle are these, समझ में आ गया? Are these के बाद आपके इंट्रोगेटिव है, हुज माने पूछा जा रहा, प्रश्न पूछा जा रहा है, तो यहाँ इंट्रोगेटिव लगाओ। अगला बनाओ सभी लोग। तो इन सारी चीजों के ध्यान दो, गलत कर दोगे हो गया। लिखो I, I am ill for two days, I am ill, मैं बीमार हूं दो दिन से, लिखो, बनाओ। I am ill for two days, लिखो जल्दी से। I am ill for two days, I am ill, I am ill माने मैं बीमार हूं। आप लोग क्या हो, बीमार हो। कोई बीमार है तो कहता है I am ill for two days, लिखो सभी लोग, I am ill for two days, I am ill for two days, I am ill for two days. हाँ अब बताओ इसमें सही है कि गलत है? अगर सही है तो यस लिखो, नहीं तो गलत है तो बनाओ। I am ill for two days का क्या हो जाएगा? I am ill for two days का क्या हो जाएगा, बनाओ। हाँ वेरी गुड। रॉकी रॉक्स क्यों हुआ ऐसा बताओ? I have been आपने लगा दिया, रॉकी रॉक्स बताइए। हाँ रॉकी रॉक्स बताइए, I am ill for two days का क्यों ग-, बताओ। हाँ प्रेजेंट परफेक्ट है, बताओ और बताओ। सिंपल से याद रखना मेरा बे-, मेरे बच्चों, ध्यान देना, जहां फॉर आएगा सिंस आएगा, और वहां पे अगर फॉर और सिंस है तो दो ही में बनेगा, या तो बनेगा, ज्यादातर दो ही में बनता है, एक पहला या तो परफेक्ट बनेगा या तो परफेक्ट में, अ, परफेक्ट कंटिन्यूअस में बनेगा। तो यहाँ पे जैसे ही आपको लिंकिंग वर्ब, यहाँ कोई मेन वर्ब है बताओ प्रीति बताइए, रॉकी रॉक्स, यहाँ कोई मेन वर्ब है? कोई मेन वर्ब है? हाँ ये आपका सही है, परफेक्ट है इसलिए, हाँ बताओ परफेक्ट है तो आया है, वेरी गुड। लेकिन यहाँ have been इसलिए आया है क्योंकि यहाँ मेन वर्ब नहीं है। जब बी क्रिया आती is M R आता है, I am ill, he is ill, तो आप आराम से have been लगा दोगे, केवल फॉर लगा रहे बस। समझ में आ गया कि नहीं?
हाँ, अब जैसे कि आपको कोई अगर मेन वर्ब आपको मिलती है तब have been लगाओगे, ठीक है, हैव बीन गोइंग वोइंग वाला आ जाएगा। तो इसलिए याद रखना फॉर और सिंस का प्रयोग वहीं पे करना जहां पे परफेक्ट वाला रहे, परफेक्ट वाला रूप। तो हैव जो है परफेक्ट का ही रूप है और बी क्रिया थी इसलिए बीन आया, I am के कारण बीन आया। समझ में आया? कोई कहेगा बीन कैसे आएगा तो बोल देना I am के कारण, क्योंकि बी क्रिया है और बी क्रिया का बी का बीन होता है थर्ड फॉर्म, तो I have been तो ये हो जाएगा। अगला बना लो सभी लोग, इसका बना दो सभी लोग। हाँ लिखो, आशा तीन सप्ताह से मुंबई में है, इसका ट्रांसलेशन बनाओ। आशा तीन सप्ताह से मुंबई में है, बनाओ। वीक माने सप्ताह, डब्ल्यू यू ई ई के। आशा तीन सप्ताह से मुंबई में, बहुत बहुत शुक्रिया। आगे लिखो सप्ताह, हाँ आशा तीन सप्ताह से मुंबई में, बनाओ, बता रहा हूं बना दो। हाँ आशा सब तीन सप्ताह से मुंबई में, इसका बनाओ। हाँ very good, Asha has been in Mumbai, very good, for three weeks, very good. याद रखना यहाँ आशा के साथ हैज आ गया, वहां आई के साथ हैव आया था, तो यहाँ पे हैज बीन इसलिए आ गया क्योंकि यहाँ आशा है, आई रहता तो हैव बीन आ जाएगा। और देखो मुंबई में है बोला ना कि रह रही है, रह रही होता तो दूसरा लिविंग हो जाता। और आशा तीन सप्ताह से मुंबई में रह रही, इसका बना दो बेटा। हाँ बेटा बताओ, आशा तीन सप्ताह से मुंबई में रह रही, इसका क्या हो जाएगा? हाँ आशा तीन सप्ताह से मुंबई में रह रही, इसका क्या हो जाएगा बेटा? आशा तीन सप्ताह से मुंबई में रह रही, इसका क्या हो जाएगा? हाँ वेरी गुड। तो रह रही है और है में दोनों में अंतर है, मेरी बात याद रखना। अगर मैंने बोला आशा तीन सप्ताह से मुंबई में है, दोनों बात मुंबई की है, ठीक है। इसका रह रही में ये पता हुआ एक कंटिन्यूअस भी है, रह रही है मतलब उसके बाद उसके पहले कहाँ रही थी पता नहीं है। तो जब हम बता दें रह रही है कि दूसरा हो जाएगा, आशा तीन सप्ताह से मुंबई में रह रही हो जाएगा, कंटिन्यूअस हो गया, रह रही है, और आशा तीन सप्ताह से मुंबई में है तो उसकी इस तरीके बनेगा। दोनों आप लिख लीजिए, Asha has been living in Mumbai for three weeks हो जाएगा, रह रही है। आशा हैज बीन, ठीक है, in Mumbai for three weeks, ये हो जाएगा दूसरा है। लिखिए मैं तीन दिन से इलाहाबाद में हूं, लिखो बनाइए, मैं तीन दिन से इलाहाबाद में हूं, लिखिए जल्दी से, मैं तीन दिन से इलाहाबाद में हूं, इसका बनाओ ट्रांसलेशन।
मैं तीन दिन से इलाहाबाद में हूँ, इसका बनाओ ट्रांसलेशन। मैं अभी निकलूंगा थोड़ी देर में, वहाँ ट्रेनिंग पे जाना है।
कहाँ? आए?
हाँ अभी दस बजे से, अभी निकल जाऊंगा पढ़ाने के बाद, वहीं नाश्ता वास्ता सब होता वहीं।
कब से? अच्छा
तो ये चाबी, चाबी मुझे दे दीजिए।
कहाँ है ट्रेनिंग? ट्रेनिंग कहाँ है?
हाँ?
कहाँ जाना है आपको?
यहाँ जाना मेडिकल चौराहा क्या है, I S C.
अच्छा ठीक।
हाँ तो क्या मैं तीन दिन से इलाहाबाद में हूँ, बनाओ।
वो ट्रेनिंग में जाना ना भैया।
हाँ
वही चाबी
हाँ वेरी गुड, समवन ने सही बना दिया। I have been in Allahabad for the past three days. Okay हाँ फॉर थ्री वीक, पास्ट मत लगाओ, पी हटाओ यहाँ से, पास्ट हटाओ यहाँ से,
हाँ आपका घर करते तो क्या लेकर आए बैग लेकर आए यहाँ?
ठीक है हटाओ वहां से।
हाँ? कहीं
क्या बता दें क्या फूल रहे थे मैं।
नहीं पढ़ा उसे का मतलब पैसा पैंतीस सौ जमा कर
हाँ तो क्या हो जाएगा, I have been in Allahabad, अब मैं तीन दिन से इलाहाबाद में रह रहा हूं, इसका क्या हो जाएगा? मैं तीन दिन से इलाहाबाद में रह रहा हूं, इसका क्या हो जाएगा?
सिलेक्शन पैसा कम थोड़ी हाँ? नहीं यार अनिल भाई तुमसे भी आ रहे हैं मिलते।
हाँ बेटा तीन दिन से मैं इलाहाबाद में रह रहा हूं, इसका बना दो।
अरे यार हमारे पर टेंशन ना लो। हम्म। कौन कौन है रूम पे? तो वो?
अब देखो, हाँ ध्यान दो, अच्छा दूसरा लगा दो।
चलो ठीक है हमारे
जैसे हमने कह दिया देखो नदी पार करनी है तो आपको कोई भी Preposition ज्यादा करके अक्रॉस आएगा, याद रखना।
अरे यार हम आओ कहीं रूम पर कौन था
ऑन द रिवर नहीं होगा, अक्रॉस द रिवर। नदी हो गया, नहर हो गई, जहां नाव वाव चलती हो, जहां दो सिरा हो, ब्रिज पार करना अक्रॉस द रिवर। तो लिखो जल्दी से, he took a boat across the river, he took a boat across the river, he took a boat across the river,
कितने वाला? दुकान पे जाएँगे करेंगे।
लिखो जल्दी से। हाँ, he took a boat across the river, लिखो सभी लोग। अब देखो ध्यान से, इसको सभी लोग देखो, ये देखो मान लीजिए नदी है, ये नदी है, ये नदी है, सीधे देखो ये पेन क्या है, नदी है, और इस पे रिवर पास करनी है, तो क्या करेगी, धीरे धीरे इधर पार करोगे ना, तो नदी का एक सिरा ये है, एक सिरा ये। जब आपको दो सिरा दिखे, दो किनारा दिखे, दो किनारा दिखे, तो आप अक्रॉस लगाना, क्रॉस ना लगाना, अक्रॉस लगाना, तो क्या हो जाएगा। और अक्रॉस एक Preposition है, लिखो Preposition, लिखो सभी लोग। ये बोट और रिवर दो नाउन के बीच में रिलेशन शो करता है Preposition, तो अक्रॉस किसके बीच में रिलेशन शो कर रहा है, ए बोट के और रिवर के, तो क्या हो जाएगा, अक्रॉस द रिवर का मतलब दो रिवर के बीच में, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, he took a boat across the river, ऐसे हो जाएगा, he took a boat across the river, लिख दिए।
हाँ, he took a boat across the river. समझ गए कि नहीं? जब जहां भी आएगा ये क्रॉस पार करने वाली बात तो आप वही करना। चलो अच्छा अगला। आप देखो बिसाइड दो होता है, लिखो जल्दी से। बिसाइड माने दो होता है, एक बिसाइड लिखो, एक बिसाइड से लिखो। एक बिसाइड मतलब होता है, दूसरा लिखो, एक बिसाइड लिखो, एक बिसाइड में यस जोड़ दो। एक बिसाइड लिखो, एक बिसाइड से लिखो, जल्दी लिखो। देखो पहले वाले बिसाइड का मतलब होता है बगल में। देखो हम लोग किसके बगल में हैं, देखो हम किसके बगल में एक फैन रखा हुआ, देखो ध्यान से, फैन आप देख नहीं पा रहे होंगे, ये देखो फैन है, हम किसके बगल में, बगल में फैन के, ठीक है। तो फैन के बगल में, बिसाइड का मतलब बगल में लिखो, ठीक है। हाँ ब, हाँ तो क्या हो जाएगा, बिसाइड का मतलब होता है बगल में, लिखो सभी लोग बगल में। फोन करते रहते हैं सब लोग फालतू। हाँ लिखो बिसाइड माने बगल में, लिखो सभी लोग, बिसाइड का मतलब बगल में, लिखो सभी लोग, बिसाइड का मतलब बगल में। जो नए जुड़े हैं उनसे आपसे फिर से कहूंगा कि आप चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं ताकि आपकी कोई क्लास मिस ना हो, और लोगों को बताएं कि सात बजे फ्री आपका क्लास चलती है सुबह और शाम को पाँच बजे, तो इसलिए ध्यान दें सुबह सात बजे और पाँच बजे जुड़ना ना भूलें। कॉन्सेप्ट पर आधारित, तैयारी पर आधारित बहुत ही सटीक क्वेश्चन देता हूं, बस आप केवल किताब पढ़ो, मेरे लेक्चर को सुनो, आपकी बहुत सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। हाँ मेरा ये सलाह है आप लोगों को, आगे आगे क्या करना है आप ही जानते हैं। तो आगे बिसाइड का मतलब क्या हो जाएगा? Thank you very much, thank you. हाँ आप अच्छा पढ़, हम बहुत अच्छा पढ़ा रहे हैं, इसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया आपको कहने के लिए। लेकिन आप याद रहे, जिसको भी आप बताना, बोल देना सर की क्लास पे केवल ब्लैक बोर्ड नहीं है, कुछ कुछ ना देखे, केवल एक दो दिन कम से कम सुने मेरी क्लास को, ऑटोमेटिक वो धीरे धीरे सुनना शुरू कर देगा। आते हैं देखते हैं पीछे कुछ नहीं है, वो समझ नहीं पाते क्या पढ़ा रहे हैं क्या नहीं। कभी लाइट नहीं मिलेगी, कभी दिक्कत आएगी, कभी नेटवर्क नहीं सही रहेगा, ये हमारे यहाँ आम बात है। मेरे पास ना स्टूडियो ना संसाधन है, मेरी पास दौलत मेरे बच्चे हैं और उन्हीं दौलत के आधार पर मैं काम करता हूँ, ठीक है। तो आप लोग जब भी कभी किसी से बताइए तो उसे कहिए कि आप एक दिन लाइव मत लीजिए, एक दिन पूरी लाइव लीजिए, दूसरे दिन लीजिए, तब उसके बाद गेस लगाओ। बाईस लोग लाइक किए, इनको बहुत बहुत शुक्रिया, भगवान इन्हें खुशियां दें, आनंदित रखें, ठीक है। तो याद रखना, एक दिन में मुझे, अब मुझे मेरी वो क्लास नहीं सन, सनसनी वाली कि आप तुरंत समझ जाओगे, मुझे समझने क्लास में भी पढ़ोगे तो एक दिन कहोगे लाइन ही चल रही है, ठीक है। तो कई दिन आपको मुझे जुड़ के देखना पड़ेगा, तब जाके समझ पाओगे। मेरी क्लास काफी कंप्रहेंसिव होती है, ठीक है, हट के रहती है, आपको बेस मजबूत करती है। हम्म हाँ thank you, okay thank you. चलिए अच्छा, थैंक यू वेरी मच। ये चीजें आपको लोगों, लोग इसीलिए नहीं समझ पाते हैं, है ना। हाँ आगे चलिएगा। चलिए अच्छा, अगर मैं अगला बता रहा था कहाँ, बिसाइड माने होता बगल में, लिखिए सभी लोग, बिसाइड मतलब बगल में, और बिसाइड्स माने होता है इन एडिशन टू, लिखो in addition to. In addition to add मतलब क्या होता है, देखो इन एडिशन टू क्या हो गया, ये एक पेन है, ठीक है, हाँ, और उसके बाद इन एडिशन क्या होना चाहिए, हाँ एक है दो, देखो तो इन एडिशन टू मतलब पहले आपके पास एक कलम थी और फिर एक जोड़ दिया, इसे कहेंगे बिसाइड्स। आपके पास एक काली पेन के अलावा कौन सी पेन है, एक लाल पेन है, एक ब्लैक पेन है, उसके बाद एक ब्लैक कलर की देखो ऊपर से दिख रही है ब्लू कलर की, और उसके बाद क्या आपने जोड़ दिया एक, तो इन जब बिसाइड्स आ जाएगा इसका माने आपने एक और जोड़ दिया, इन एडिशन टू हो गया, ठीक है। और लेकिन बिसाइड का मतलब हो गया, ये देखो बिसाइड हो गया, पेन कहाँ है, मोबाइल के बगल में, देखो मोबाइल के बगल में है कि नहीं, पेन कहाँ है, मोबाइल के बगल में, ये मोबाइल मेरी है, देखो ये मोबाइल है, और मोबाइल के बगल में क्या है, तो क्या हो जाएगा, आप लिखोगे the pen, लिखो the pen is beside mobile, लिखो the pen is beside the mobile, लिख दो सभी लोग, the pen is beside mobile क्यों लिखो बस, the pen is beside mobile लिखो, हाँ लिखो जल्दी से, हाँ the pen is beside the mobile, देखो हो गया कि नहीं, ये है मोबाइल और ये है पेन, आपने क्या किया, ये मोबाइल के बगल में क्या जोड़ दिया, देखो ये बिसाइड है क्योंकि ये मोबाइल के बगल में रखी हुई कलम है, देखो ये नीचे रख दिया, दिख ही नहीं रहा है, तो ये मोबाइल के बगल में है। अब इसे इन एडिशन टू नहीं करें, ये तो मोबाइल है ना, ये कैसे जुड़ जाएगा, इन एडिशन टू मतलब एक सेम जुड़ता है, लेकिन हमने कहा I have a red pen besides a black, लिखो। अब देखो जैसे एक पेन है और आपके पास एक रेड पेन है, तो आप लिखोगे मेरे पास I have a black pen besides red, मतलब आपको लाल कलम के अलावा आपके पास क्या है, एक ब्लैक पेन पेन है। आपको एक पास आपके ब्लैक पेन है और दूसरी पास आपके पास क्या है, रेड पेन है। दोनों के अलग होने के, दोनों को जब जुड़ जाने से हो जाता है बिसाइड, ठीक है, समझ गए कि नहीं। तो इस तरीके से आपकी कॉन्सेप्ट रहे आज के दो है, अब हम लोग अगले दिन चर्चा करेंगे, ठीक है। हाँ एक और मैं अब I have a red pen beside black pen, आप ब्लैक पेन बनाओ, अगर आपने यहाँ आ नहीं लगा तो इसका माने आपकी दोनों एक ही कलम हो गई। तो I have a red pen besides आप ब्लैक पेन, आप ब्लैक पेन लगाओ, और ब्लैक क्लियर नहीं है कि ये किस कंपनी की है, इसलिए यहाँ ये रेड पेन लगाओ तो यहाँ भी आप ब्लैक पेन, ब्लैक पेन लगाओ। बेटा यहाँ भी लिख दो, आप ब्लैक पेन लिखो, I have a red pen beside आप ब्लैक पेन, ये बनाओ, मैं लगा के चला जाऊंगा, ठीक है।
जा रहे हैं फिर।
हाँ आप बताइए।
ये कब तक आएँगे?
I have a red, हम पाँच बजे आएंगे, हम खाना वाना खा के आएंगे बस, मतलब आपको ध्यान देना।
शाम को? तब शाम को भी बनाएंगे।
हाँ नहीं नहीं, आप खाना बनाना बना लीजिए, ठीक है, हाँ ठीक है, ठीक ठीक ठीक, ओके।
नहीं हम जा रहे हैं फिर कोचिंग जाएंगे तीन बजे आएंगे वहाँ।
समझ में आ गया कि नहीं आप लोगों को? ये शायद हमारे ख्याल से आप लोगों को समझ में आ गया होगा कंसेप्ट, खुश रहिए। हाँ तो क्या हमने आप लोगों को कंसेप्ट समझ में आ गया कि नहीं? हाँ ये मैं अपने ही कमरे में बैठा हूँ जहां से तैयारी करता था, ठीक है। ये कमरा मेरा आज भी यादगार के रूप में पड़ा हुआ, मैंने आपको दिखाया भी था, आज फिर मैं दिखा दे रहा हूँ अपना कमरा। ये देखिए मेरा ही कमरा है, आज भी सारी किताबें मेरी है और ये खरीदने के सारी किताबें, ये मेरी सारी किताबें हैं। आप लोग देखो, देखो ये सब देखो, इंग्लिश की किताबें आपको दिखेंगी, एक एक किताबें आप पढ़ी, लेकिन आप बताओ जब पढ़ते हो तो एक ही जगह पे तुरंत जज करने लगोगे कि क्या है। ये किताबें देखो, डिक्शनरी है, ऑक्सफोर्ड की कई डिक्शनरी होंगी, कई इंग्लिश की लिटरेचर रखी होंगी, कुछ हिंदी की भी किताबें होंगी, ज्यादा करके इंग्लिश को आपको दिखेंगे क्योंकि मेरी पढ़ाई इंग्लिश में ही हुई है। डिग्री नहीं लिया हूँ, पढ़ा हूँ, <laughs> याद करना। ये सब डिग्री वाली किताबें नहीं, पढ़ाई की किताबें हैं। और ये देखो, तो बहुत ही मैं एक दिन बताया भी था आप लोगों का, और आज भी दिखा दे रहा हूँ ये सारी चीजें आज देखो वही। चलो अच्छा, मैं आपको ये चीजें दिखाने के लिए नहीं, मैंने कहा है आपको बता दे। चलिए अच्छा, हाँ अब मैं आपको क्या करूंगा, तैयारी मैं तो करता हूं आप लोगों का, तैयारी तो मैं कर चुका हूं, मैं इस समय GIC Lecturer हूं, ठीक है। हाँ मैं इस समय गवर्नमेंट जॉब में ही हूँ, GIC Lecturer हूँ, मैं तैयारी न- करता हूँ, पेपर ऊपर देता रहता हूँ पी सिविल विल का। हाँ कभी देता हूँ कभी नहीं देता हूँ, मतलब उस तरीके से मैं सबसे ज्यादा बच्चों को दूसरे को सुधार करने में लगा हूँ, ठीक है। चलिए अच्छा, आज की आज की पढ़ाई हम लोग सोच रहे हैं फिनिश करें, और आप लोगों ने इतना साथ दिया इसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया, है ना। कुछ पूछना हो, ठीक है, अब याद रखना कि जो हमने रूल्स बताए हैं ये केवल आपके बोर्ड एग्जाम के लिए ही फेमस नहीं है, अपितु आपके विभिन्न एग्जाम के लिए आपके पास ये फायदा करेंगे, ठीक है। तो बिसाइड्स का मतलब होता है कि अतिरिक्त होता है। आज का एग्जाम आपका यहीं पे मैं अब कर, करूंगा खत्म। यदि कोई मिस्टेक हो, कहीं कॉन्सेप्ट में दिक्कत हुई हो तो आप पूछिए, और कोई भी बात पूछनी है तो पूछिए, ठीक है। हम्म। हाँ गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग। हाँ आपको कुछ और पूछना है, कोई दिक्कत है तो बताओ, है ना। कब एग्जाम में गलत नहीं करना है आप लोगों को किसी भी प्रकार से। कुछ पूछना है आप लोगों को?
हाँ, और बताओ सभी लोग। सौम्या तुम्हें स्कूल जाना भी होगा, दीपांजलि तुम्हें भी स्कूल जाना होगा, प्रीति तुम्हें भी स्कूल जाना होगा। आप सभी लोग स्कूल की तरफ जाओ और मेरा सुबह के नाश्ता में संकट ना आए इसलिए मैं जल्दी <laughs> खत्म करूंगा। वहाँ सुबह नाश्ता मिलता है और लेट हो जाएगा तो नाश्ता मिलेगा नहीं, और बहुत अच्छे से नाश्ता मिलता है, वीआईपी नाश्ता है ना। <laughs> तो आज के सेशन में थोड़ी मोड़ी देखो दो दिन दिक्कत होगी, कभी कभी नेटवर्क नहीं सही रहते हैं, अब इस समय तो सही चल रहा मेरा ही। हाँ हाँ ठीक है ठीक है, आप कॉलेज में बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत अच्छा, ठीक है। कोई दिक्कत किसी को कॉन्सेप्चुअल कोई दिक्कत हुई हो, प्रॉब्लम हुई हो तो पूछिए आप लोग। Okay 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 okay. और कोई कुछ पूछना है? मैं तो हूँ इस समय, इस समय प्रयागराज में हूँ, इलाहाबाद से, इलाहाबाद से हूँ। पोस्टिंग मेरी है GIC, अभी बच्चा बता देगा। हाँ, GIC Bargarh है। हाँ, और पूछिए आप लोग को कुछ पूछना है तो। देखिए लिख दी बच्ची ना, GIC Bargarh में लेक्चरर हूँ, प्रवक्ता जिसे बोलते हैं हिंदी में, है ना, राजकीय कॉलेज है उसी में प्रवक्ता हूँ। हमारे यहाँ काफ़ी बच्चे पढ़ते भी हैं, तेरह चौदह सौ। और पूछिए कुछ तो पूछना है तो। Good morning, good morning. अभी जुड़ रही हो सोनम, जब क्लास फिनिश होने जा रही तब जुड़ रही हो। हम्म, लीव माने होता है छोड़ना, leave, L E A V E, leave माने छोड़ना। किसका कॉल आ रहा है तो रिसीव करो और पूछो। लीव माने होता है छोड़ना। और बताओ। हाँ, जो नए लोग जुड़े हैं, ठीक है, जो नए लोग आज जुड़े हैं, बात कर रहे हैं, <clears throat> हाँ, आप जो नए लोग जुड़े हैं उन्हें ये मैं कहूँगा कि वो लोग अपने लोगों के पास ये मैसेज पहुंचाएं, ये सारी चीज़ें बातें पहुंचाएं, ठीक है। हाँ, तो ये सारी बातें पहुंचाएं कि आपकी क्लास जो है, ये क्लास बड़े ही उनके हित के लिए इम्पोर्टेंट है और ये क्लास केवल गरीब बच्चों के लिए है, समर्पित है उन बच्चों के लिए फ्री में, ठीक है, लाइव क्लास में, कि जो पढ़ने में आसान है। मैं किसी बड़ी कोचिंग में तो पढ़ाता नहीं हूँ, मेरी एक सिंपल सी कोचिंग है और सिंपल सा एक एक स्टैंड है, उसी पे बैठ जाता हूँ। हाँ हाँ, syntax क्या होता है मैं इसके बारे में फिर बताऊंगा। अभी मेरा तैयारी का देखो इसी स्टैंड है और इतने मेरी बजट है, लाइट कहीं भी रखता हूँ, पढ़ाना शुरू करता हूँ।
हाँ ठीक है, और कुछ पूछो आप लोगों से पूछना है। मेरे बच्चे जिनको लेट हो रहा है स्कूल में देर देर ना करें जाएं। अभी बाहरी लोग जुड़े हैं, इनका भी हमारा स्वागत करना फर्ज बनता है, क्योंकि हमारे लिए सभी लोग इंपॉर्टेंट हैं, है ना। आप मेरी आधार होते, ये लोग हमारे तने हैं और कुछ लोग पत्तियां हैं, ऐसे करके हमारे जीवन में सब लोग रंग भरे हैं, कुछ हरियाली लाए हैं, ठीक है। और हाँ। कुछ लोग आते हैं कभी कभी जो है गड़बड़ आते हैं, कुछ लोग सही आते हैं। तो आज हमारी सुबह की क्लास में बहुत अच्छे लोग जुड़े देखा, बहुत ही पढ़ने वाले जुड़े हैं, बड़े रिप्लाई देने वाले जुड़े, बड़े सुशील जुड़े हैं। तो ये जीवन का वाम भाग है, आप लोग देखते भी होंगे, कभी कभी अच्छे जुड़ते हैं, कभी कभी खराब जुड़ते हैं। कुछ लोग तो जुड़ते ही है इसलिए हैं, उनको केवल दूसरे को आलोचना करनी है, दूसरे की बुराई करनी है, अपशब्द बोलने हैं, कभी कभी ऐसे ही जुड़ते हैं। वो कहीं पड़े रहते हैं, वीडियो में आ जाते हैं अचानक, आ गए वीडियो में देखो खट, तो ये सारी चीजें उनकी मानसिकता को शो करती। लेकिन आज हमने देखा है इतना अच्छे बच्चे जुड़े लगातार बीस तीस चालीस पचास साठ जुड़े रहे, तो बड़े अच्छे बच्चे जुड़े। कभी कभी अच्छे जुड़ते हैं, कभी कभी खराब जुड़ते हैं। तो हमें उनसे हतोत्साहित नहीं होना है। कल हमने सौम्या को समझाया, मैं इसीलिए बोला कि हम उनके चक्कर में पड़ेंगे तब तो हो गया, हमें उनके चक्कर में नहीं पड़ना है, हमें उनके चक्कर में पड़ना है जो सही हैं, अच्छे हैं, और उन्हीं के साथ आगे बढ़ना है। क्योंकि हम जैसे वो सोचेंगे, जैसे लोगों की संगत करेंगे। चलिए अच्छा, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत सारी सारी चीज़ों, कोई बात नहीं बेटा। अब हम चलते हैं, विदा लेते हैं आप लोगों से। बहुत बहुत शुक्रिया। ईश्वर आपको आनंदित रखें, है ना, खुशियां रखें आप लोगों को हमेशा करें, है ना। चिंगारी एक जलाएं आपके अंदर, एक ज्वाला जन जलाएं, ठीक है। हाँ हाँ, अब धूम्रपान के बारे में फिर आगे बताएंगे हम लोग, ठीक है। आज बहुत क्लास लेट हो गई है, है। भविष्य में हम सोचेंगे दूसरा पहल। आप हमारी जो है बाय बाय, बहुत बहुत हृदय के साथ शुक्रिया। और जिन्होंने लाइक किया उन्हें बहुत ही, हाँ हाँ, शुरू से देख लेना बेटा जाके, आज भी देख लेना सोनम, पूरा देख लो क्लास, सर क्लास लिखो, कहीं मिस ना हो जाए कोई क्लास, है ना। और डेली डेली देखा करो, कोई क्लास मिस ना हो। शुक्रिया शुक्रिया। आपके पास कम से कम दस।